Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम Complete Indian geography को कवर करेंगे और UPPCS के एग्जाम के लिए एकदम अंतिम हथियार के रूप में काम करेगा। सभी 95% से ज़्यादा क्वेश्चन आपको इसी टॉपिक से मिलेंगे, जितने भी टॉपिक इसमें लिखे हुए हैं। और जितना भी आपको शॉर्ट नोट या एक्सप्लेन टेस्ट सीरीज कुछ भी चाहिए तो इसके लिए व्हाट्सएप करके डिटेल्स ले सकते हैं, इसी नंबर पर व्हाट्सएप करके, जिसमें आपको एक्सप्लेन टेस्ट सीरीज दी जाती है और जितने भी हैंड रिटन नोट्स होंगे, जो भी क्रिस्प नोट हैं मेरे, वो सब आपको एक ही ग्रुप में मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे सब कुछ आपको मिलेगा, जिस तरह से UPPCS में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऑर्डर अरेंज करने को दिया जाता है। जैसे यहाँ पे सबसे पहले पहला टॉपिक है जो पर्वतों के बारे में, पर्वत श्रेणियों को अरेंज करने को आता है क्वेश्चन। तो यहाँ से ये वाली श्रेणियाँ जो हैं, जो नेपाल में हैं और भारत में हिमालय वाली श्रेणियाँ और दक्षिण भारत की सभी श्रेणियाँ जो है अरेंज करने को उसी ऑर्डर में याद रखनी है। तो पहले तो ये पामीर नॉट हो गई। पामीर से एक हिंदुकुश पर्वत श्रेणी जाती है, एक कुनलुन जाती है। ये कुनलुन जो है चाइना की साइड जाती है, हिंदुकुश जो है ये अफगानिस्तान की तरफ चली जाती है। तो ये हो गई एक पामीर नॉट। वहीं से नीचे की तरफ आता है हिमालय। इधर जो है पूरा हिमालय फैला हुआ है। अब हिमालय के बारे में हमें पढ़ना है क्योंकि यही जो है इंडिया से ये जो है सीमा साझा करता है, इंडिया में भी इसका हिस्सा है, बहुत सारा हिस्सा है इंडिया में, तो इसीलिए हमको ये वाली केवल चोटियाँ पढ़नी है। तो सबसे पहले ये जो रेंजेस हैं, ये ब्राउन कलर से जो रेंज बनी है ये है काराकोरम रेंज, सबसे उत्तरी वाली। ये रेंज का ऑर्डर पूछा जाता है, तो पहले काराकोरम, फिर इधर ये जो सेकंड वाली ये हो गई लद्दाख, ये वाली हो गई जास्कर, फिर इधर वाली हो गई ये पीर पंजाल हो गई, ये है पीर पंजाल, और ये वाली जो है ये है धौलाधर। तो पहले तो ये पांच याद रखनी चाहिए, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, फिर पीर पंजाल, फिर धौलाधर, इसी क्रम में ये याद रखना है। अगला जो यहाँ पे चीज़ है कि यहाँ पे काराकोरम पे यहाँ पे एक चोटी है जो कि है केटू यानी गाडविन ऑस्टिन, जिसकी ऊंचाई है 8611 मीटर। अभी सभी को हम जितनी भी चोटियाँ हैं उसको ऑर्डर में भी देख लेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं कि इनको अरेंज करिए इनकी ऊंचाई के क्रम में। तो केटू की ऊंचाई कितनी है, तो 8611। और यहीं पर एक पर्वत है जिसका नाम है नंगा पर्वत। नंगा पर्वत जो है ये भारत में स्थित है, 8126 मीटर, लेकिन पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में यानी पीओके में, पीओके के हिस्से में है। और यहाँ पे केटू भी पीओके में आता है, केटू भी पीओके में आता है, नंगा पर्वत भी पीओके में आता है, लेकिन ऊंचाई किसकी ज़्यादा है, तो केटू की ऊंचाई ज़्यादा है और इसको हम भारत का ही पार्ट मानते हैं और है भी ये भारत का ही पार्ट। आगे बात करेंगे अब जो इंपॉर्टेंट और चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पे उत्तराखंड की तीन चोटियाँ हैं। उत्तराखंड में कौन कौन सी चोटी है, तो पहली है कामेट, दूसरी त्रिशूल, तीसरी नंदा देवी। इनमें जो सबसे ऊंची है वो है नंदा देवी। कामेट, त्रिशूल, नंदा देवी में सबसे ऊंची है नंदा देवी, उसके बाद कामेट का नंबर आता है, फिर त्रिशूल का। नंदा देवी, कामेट, त्रिशूल। नीचे अभी हम जो इसकी ऊंचाई है तीनों की वो भी देख लेंगे क्रम से।
अभी ये जो इतनी चोटियाँ हो गई ये तो भारत में आती हैं, ये वाली उत्तराखंड में हो गई तीनों। अभी ये जो चार चोटियाँ हैं इनको इसी क्रम में याद रखना है, ये भारत की नहीं है, नेपाल की हैं, लेकिन इनके नाम जो हिंदी में है इसलिए कन्फ्यूज़न होता है थोड़ा। तो ये नेपाल की चोटियाँ कौन कौन सी, इनका क्रम पश्चिम से पूर्व पूछा जाए या उत्तर से दक्षिण पूछा जाए तो यही क्रम होगा। पहले आती है धौलाधर, मतलब धौला मतलब दौड़ के जाओ, अन्नपूर्णा मतलब एक रेस्टोरेंट है जिसका नाम है अन्नपूर्णा। ये मुझे किसी ने बताया था कि ये ट्रिक्स है, जल्दी आसानी से याद हो सकता है, तो मैंने यहाँ पे आपके साथ शेयर किया। पहले धौलागिरी, फिर अन्नपूर्णा, फिर एवरेस्ट मतलब खाना मांगो अन्नपूर्णा रेस्टोरेंट में जाके और मांगो कुछ। उसके बाद जो फोर्थ नंबर वाली वहाँ पे क्या मिला आपको, तो आलू मिला, मकालू। तो धौलागिरी, अन्नपूर्णा, एवरेस्ट और मकालू, ये चार रेंजेस हैं इसी क्रम में, और ये चारों जो है ये इंडिया में नहीं है, नेपाल में है। फिर से क्रम देख लीजिए, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, एवरेस्ट और मकालू। अब यहाँ पे एक जो एक चोटी आएगी जो पूरी तरह से इंडिया में है, जो कि है कंचनजंगा। कंचनजंगा ये वाली चोटी जो कि सिक्किम में स्थित है, पूरी तरह से भारत में स्थित यही चोटी है कंचनजंगा। शीर्ष में, जैसे एवरेस्ट पहले नंबर पर है सबसे ऊंची, उसके बाद यहाँ पर हिमालय की चोटियों की बात करें तो दूसरे नंबर पर केटू आती है, तीसरे नंबर पर कंचनजंगा आती है, और कंचनजंगा पूरी तरह से इंडिया में है, सिक्किम में। उसके बाद इनका चारों का क्रम याद रखना है, अरुणाचल प्रदेश वाली डाफला, मिरी, अबोर, मिसमी। ये हो गई डाफला, फिर अबोर, फिर मिरी, फिर अबोर, फिर मिसमी। डाफला, मिरी, अबोर, मिसमी, इसी क्रम में ये चारों याद रखनी है। और चारों कहाँ पे है, तो अरुणाचल प्रदेश में। आगे की जो चोटी है, अब यहाँ से घूम जाना है, और क्योंकि यहाँ से जो हिमालय भी है वो भी बेंड हो जाता है, तो ये पटकाई बूम आती है, ये अरुणाचल प्रदेश में पटकाई बूम। फिर नागालैंड आता है तो नागालैंड की नागा हिल्स आती है, फिर ये मीज़ो हिल्स है। मेघालय में तीन हिल्स हैं, गारो, खासी, जयंतिया, और यहाँ पर एक असम में है बैरल हिल्स। तो बैरल हिल्स असम में है, गारो, खासी, जयंतिया तीनों इसी क्रम में, पहले गारो फिर खासी फिर जयंतिया, पश्चिम से पूर्व, ये ये मेघालय में है। और इधर वाली जो ये है, ये चारों पांचों, इसको याद रखना है, डाफला, मिरी, अबोर, मिसमी, फिर इधर पटकाई बूम, नागा हिल्स, मीजो हिल। उसके बाद जब ये हिमालय का विस्तार होता है तो समुद्र की तरफ चला जाता है, फिर इसको अराकान योमा कहा जाता है। अराकान योमा भी आगे जब निकलता है तो हिमालय का ही पार्ट है, जो यहाँ पे अंडमान निकोबार का निर्माण हुआ है, ये हिमालय का बढ़ता हुआ पार्ट है, ऐसा वैज्ञानिकों का कहना है। आगे बात करेंगे, ये तो हो गई हिमालय वाली चोटियाँ। अब कुछ भारत में जो है, जैसे अरावली की बात करें तो अरावली पूरा दिल्ली से लेकर दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात के उत्तरी भाग तक फैली हुई है अरावली रेंज। और इसका जो सबसे ऊपर वाला शिखर है, सबसे जो इसकी पीक है चोटी, वो है गुरु शिखर, जिसकी ऊंचाई है 1722 मीटर। ऊंचाई इसकी याद रखनी है क्योंकि पूरे पर्वत की यही सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर, माउंट आबू में स्थित है राजस्थान में, 1722 मीटर। इसके बाद यहाँ पे कुछ पहाड़ियाँ हैं जो कि गुजरात में स्थित हैं। कौन कौन सी? मांडव, वर्धा, गिर। मांडव, वर्धा, गिर कहाँ पर है? ये जो कम फेमस होती हैं, ये UPPCS के एग्जाम में ज़्यादा पूछी जाती हैं। तो मांडव, वर्धा और गिर तीनों जो हैं गुजरात में स्थित हैं। फिर बीच में यहाँ पर विंध्य श्रेणी आएगी, इधर सतपुड़ा, यहाँ पे भ्रंश घाटी का निर्माण होता है जिसमें नर्मदा नदी बहती है। तो विंध्यन और सतपुड़ा, सतपुड़ा के बीच में भ्रंश घाटी जिसमें नर्मदा नदी बहती है, और विंध्यन के ही लास्ट में ये कैमूर रेंज आ जाती है।
कैमूर रेंज जो है विंध्यन के किस साइड है? तो पूरब में स्थित है, अगर अरेंज करने को आ जाए। फिर सतपुड़ा के लास्ट में यहाँ पे मैकाल झील है, जो इसी का एक्सटेंडेड पार्ट है मैकाल। मैकाल जो है मध्य प्रदेश में भी आती है, छत्तीसगढ़ में भी आती है, ये मैकाल रेंजेस हैं। उसके बाद जो है सतपुड़ा विंध्य हो गई, सतपुड़ा हो गई। इधर राजमहल की पहाड़ियाँ जो कि झारखंड में स्थित हैं। अब इधर पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट को भी क्रम में देखना है, जैसे हमने हिमालय को देखा था वैसे पश्चिमी और पूर्वी घाट को भी देखना है। तो पहले पश्चिमी घाट देखते हैं। पश्चिमी घाट की पहली चोटी हो गई, पहली पर्वत श्रेणी हो गई सतमाला, ये हो गई सतमाला। उसके बाद इसी के बगल में आती है अजंता, सतमाला अजंता। इधर है गाविलगढ़, सतमाला अजंता गाविलगढ़। और इधर उड़ीसा में है गड़जात की पहाड़ियाँ, इधर साइड आ जाएंगी, लेकिन यहाँ पे देखना था इसको भी, तो गड़जात पहाड़ियाँ जो है उड़ीसा में है, ये याद रखना है बस। सतमाला हो गई, फिर बगल में उसके अजंता हो गई, फिर उसके नीचे कौन सी आ गई? बालाघाट। पहले सतमाला, फिर अजंता, फिर बालाघाट, फिर हरिश्चंद्र। सतमाला, अजंता, बालाघाट, हरिश्चंद्र। उसके बाद यहाँ पे है कालसुबाई चोटी। कालसुबाई जो है महाराष्ट्र की सबसे ऊंची चोटी है। महाराष्ट्र की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो कालसुबाई 1646 मीटर है। इसके बाद जो आती है कालसुबाई के बाद पश्चिमी घाट पर महाबलेश्वर आती है। महाबलेश्वर से कौन सी नदी निकली है? तो यहाँ से कृष्णा नदी का उद्गम होता है महाबलेश्वर से। इसकी ऊंचाई है तेरह सौ तिरपन मीटर। सबकी ऊंचाई नहीं याद रखनी है, बस याद रख लीजिए कि ये कालसुबाई के बाद में आती है। और इधर बाबा बुदन की पहाड़ियाँ हैं, बाबा बुदन की, जो कि कर्नाटक में है। अभी हम खनिज वाले सेक्शन में बाबा बुदन से देखेंगे, बहुत सारे खनिज का उत्खनन होता है, तो खनिज वाला पार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है यहाँ पर महाराष्ट्र की हो गई कालसुबाई और महाबलेश्वर। फिर आती है ब्रह्मगिरी। ब्रह्मगिरी जो है ये कर्नाटक में है, और ब्रह्मगिरी से कौन सी नदी निकलती है? तो कावेरी नदी। नदी वाले सेक्शन में भी देखेंगे। फिर आती है दोद्दा बेटा, यहाँ पे पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट जहाँ पे मिलता है, यहाँ पे नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं। नीलगिरी की जो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? तो दोद्दा बेटा। फिर सबसे लास्ट वाली जो है पश्चिम में, ये है अन्नामलाई की पहाड़ियाँ, जहाँ पर जो सबसे ऊंची चोटी है वो है अनाईमुडी। अनाईमुडी दक्षिण भारत की अगर पूछा जाए सबसे ऊंची चोटी कौन सी है पूरे दक्षिण भारत की, चाहे पूर्वी घाट हो या पश्चिमी घाट हो, तो अनाईमुडी, जिसकी ऊंचाई इसकी याद रखनी है छब्बीस सौ पंचानवे मीटर। अनाईमुडी की ऊंचाई छब्बीस सौ पंचानवे मीटर। अब यहाँ पे पूर्वी घाट पे चलते हैं, कौन कौन सी पहाड़ियाँ हैं पूर्वी घाट पे? तो सबसे पहले महेंद्रगिरी जो उड़ीसा में है, पंद्रह सौ एक मीटर इसकी ऊंचाई है। पहले यही सबसे ऊंची मानी जाती थी, लेकिन अब एक और है झिंगा झिंदागड़ा, इसको सबसे ऊंची कहा जाता है। तो पहली हो गई यहाँ पर महेंद्रगिरी उड़ीसा में है। फिर आंध्र प्रदेश में दो यहाँ पे रेंजेस हैं, एक हो गई नल्ला मल्ला, एक हो गई वेलिकोंडा। नल्ला मल्ला और वेलिकोंडा कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नल्ला मल्ला फिर वेलिकोंडा, इसी क्रम में याद रखना है। फिर तमिलनाडु में चार हैं, पहले ये जवारी, फिर सेवराय, फिर पंचमलाई, फिर पालनी। जी एस पी पी ऐसे याद रखिए, जवारी, सेवराय, पंचमलाई, पालनी, ये चारों कहाँ पर है? तो चारों हैं तमिलनाडु में।
फिर आती है यहाँ पर एक रेंज जो कि है कार्डमम रेंज। कार्डमम रेंज सबसे दक्षिणी रेंज है। अगर पूरे भारत की बात की जाए तो सबसे दक्षिण में कौन सी चोटी है तो वो है कार्डमम, जिसको इलायची पहाड़ियाँ भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ इलायची की खेती काफ़ी ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे पूर्वी घाट का फिर से देख लीजिए, यही क्रम महेंद्रगिरी, नल्ला मल्ला, वेलिकोंडा, जवारी, सेवराय, पंचमलाई, पालनी, यही क्रम आता है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है दोनों का क्रम यहाँ पे, पश्चिमी घाट का और पूर्वी घाट का। अब तो ये बात हो गई पूरा पहाड़ियों की। नेक्स्ट बात करेंगे कार्डमम पहाड़ी जो है ये केरल और तमिलनाडु दोनों की सीमा पर स्थित है। ऊंचाई के आधार पर हिमालय की चोटियों का क्रम देखा जाए तो माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है, आठ हज़ार आठ सौ उनचास मीटर, जो कि नेपाल में स्थित है। फिर के टू गाडविन ऑस्टिन की बात की जाए जो कि इंडिया में स्थित है काराकोरम रेंजेस पे, इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर, भारत में स्थित है, पाकि, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में। फिर तीसरे नंबर पे आती है कंचनजंगा, जिसकी ऊंचाई यहाँ पे याद रखनी है, तीनों की ऊंचाई एग्जैक्ट याद रखनी है। यहाँ पे के टू की जो थी आठ हज़ार छः सौ ग्यारह थी, कंचनजंगा की आठ हज़ार पाँच सौ सत्तानबे मीटर है और ये सिक्किम में भारत में स्थित है। नेक्स्ट यहाँ पे अगली जो चोटी है कंचनजंगा के बाद वो आती है मकालू रेंज। कंचनजंगा के बाद फोर्थ नंबर पे जो यहाँ पे आएगी वो है मकालू रेंज, जिसकी ऊंचाई है आठ हज़ार चार सौ इक्यासी मीटर, आठ हज़ार चार सौ इक्यासी मीटर। और हमने देखा था कि जो धौलागिरी थी, अन्नपूर्णा थी, एवरेस्ट थी और मकालू थी, चारों कहाँ पे थी, तो ये नेपाल में थी। तो मकालू नेपाल में स्थित है। फिर धौलागिरी, मकालू के बाद ऊंचाई में पहले मकालू आती है, उसके बाद धौलागिरी आती है। तो धौलागिरी की ऊंचाई कितनी है, आठ हज़ार एक सौ सड़सठ मीटर। यहाँ पे सबकी ऊंचाई अब नहीं याद रखनी, बस क्रम याद रखिए, मकालू के बाद धौलागिरी आएगी जो कि नेपाल में है। फिर नंगा पर्वत का नंबर आता है, भारत में स्थित है, पीओके में। फिर ग्रेसर बूम आता है, ये भारत में नहीं है, पाकिस्तान और चीन में है ग्रेसर बूम। फिर नंदा देवी आता है, नंदा देवी याद रखिएगा, अगर इंडियन चोटीज़ की बात की जाए तो यहाँ पे न, नंगा पर्वत के बाद में आ जाती है तुरंत नंदा देवी, उत्तराखंड में स्थित है। फिर राकापोसी पहाड़ कहाँ पर है, तो ये नंदा देवी से नीचे है, कभी कभी क्रम में राकापोसी भी डाल दिया जाता है, तो नंदा देवी इससे ऊंची है, धौलागिरी भी उससे ऊंची है, मकालू भी इससे ऊंची है। राकापोसी कहाँ पर है, तो पाकिस्तान में। कामेट पहले आता है, फिर त्रिशूल आता है। कामेट पर्वत जो है ये सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर है, उत्तराखंड में स्थित है। फिर त्रिशूल आएगा जो कि उत्तराखंड में स्थित है। आगे बात करेंगे, ये तो हो गया क्रम। अब प्रादेशिक विभाजन, ये प्रादेशिक विभाजन हिमालय का किसने किया था, नदियों का नदियों के आधार पर चार विभाजन इन्होंने किया है। इनका वैज्ञानिक का नाम क्या है, सिडनी बुर्नार्ड ने किया है इसको। तो चार कौन कौन से है, पहला है पंजाब हिमालय, ये कहाँ से कहाँ तक है, तो सिंधु से लेकर सतलज तक का क्षेत्र जो है बीच का एरिया, इसको पंजाब हिमालय कहा जाता है, या फिर इसी को, इसमें कश्मीर भी आ जाता है तो कश्मीर हिमालय या हिमाचल हिमालय भी इसी को कहते हैं। इसकी जो लंबाई है, लंबाई सबकी एग्जैक्ट याद रखनी है पाँच सौ साठ किलोमीटर। पंजाब हिमालय की जो लंबाई है पाँच सौ साठ किलोमीटर। फिर कुमाऊं हिमालय जो है सतलज से काली तक है, सतलज से काली तक कुमाऊं हिमालय है, और ये सबसे छोटा हिमालय है, सबसे छोटा है तीन सौ बीस किलोमीटर। कुमाऊं हिमालय सबसे छोटा हिमालय जो कि तीन सौ बीस किलोमीटर है, और इसकी सबसे ऊंची चोटी अगर पूछा जाए कुमाऊं हिमालय की तो नंदा देवी है, उत्तराखंड में नंदा देवी है, और वही एरिया आ जाता है कुमाऊं हिमालय के अंतर्गत।
नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर, अगला जो है वो है नेपाल हिमालय और ये सबसे लंबा हिमालय है। इस तरह से प्रादेशिक विभाजन में सबसे छोटा जो है वो कुमाऊं है और सबसे लंबा कौन सा है तो नेपाल है। काली नदी से तीस्ता नदी तक है। पहला वाला कहाँ से था तो पहला वाला था सिंधु से लेकर सतलज तक, फिर सतलज से लेकर काली तक कुमाऊं था। उसके बाद जो है ये काली से लेकर तीस्ता तक था, काली से लेकर तीस्ता तक जो है नेपाल हिमालय पूरा। और इसकी लंबाई कितनी है तो 800 किलोमीटर, सबसे लंबा है 800 किलोमीटर। और इसमें जो रेंजेस आती हैं इसी के अंतर्गत, नेपाल के हिमालय के अंतर्गत ही सबसे ऊंची ऊंची रेंजेस आती हैं, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, एवरेस्ट, मकालू, ये सभी नेपाल हिमालय के अंतर्गत आती हैं। फिर आता है असम हिमालय। असम हिमालय जो है तीस्ता से लेकर दिहांग तक है। दिहांग जिसको अरुणाचल प्रदेश में दिहांग कहा जाता है, बाकी जगह ब्रह्मपुत्र कहा जाता है। तो तीस्ता से दिहांग तक असम हिमालय है। इसकी लंबाई कितनी है तो 750 किलोमीटर। इसी के अंतर्गत कुला, कागड़ी, नामचा बरवा ये सभी आ जाते हैं असम हिमालय में। नेक्स्ट है यहाँ पर कुछ प्रमुख ग्लेशियर हैं, तो इनसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। सियाचिन का, सियाचिन जो है ये काराकोरम रेंजेस पे है और यहीं से नुब्रा नदी निकलती है, लद्दाख में स्थित है। ये सबसे बड़ा ग्लेशियर है सियाचिन। सबका बस यही थोड़ा बहुत चीज़ें इसमें याद रखनी है। ससाइमी कहाँ है, ये भी काराकोरम में है। रेंजेस पता होनी चाहिए कि कौन सा किस रेंज पर है। तो सियाचिन, ससाइमी, हिस्पर, बियाफो, बाल्टोरो ये सभी किस में है, काराकोरम रेंजेस में। और जो भी काराकोरम में होगा मतलब लद्दाख में है। चोगोलुंगमा भी काराकोरम के अंतर्गत ही आता है, कोंडोपिन भी काराकोरम में, रिमो भी काराकुंडम काराकोरम में। तो बहुत सारे ग्लेशियर जो हैं वो काराकोरम के अंतर्गत ही आते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट वाले सियाचिन, ससाइमी, हिस्पर, बियाफो, बाल्टेरो। नेक्स्ट है यहाँ पे उत्तराखंड में कौन कौन से ग्लेशियर हैं, तो पिंडारी ग्लेशियर है, गंगोत्री ग्लेशियर है, यमुनोत्री जहाँ से गंगा और यमुना नदियाँ निकलती हैं, सतोपंथ ग्लेशियर है जहाँ से अलकनंदा निकलती है, बद्रीनाथ में बहती अलकनंदा सतोपंथ से निकलती है। और केदारनाथ में कौन सी बहती है, तो मंदाकिनी बहती है वहाँ पर। सतोपंथ ग्लेशियर से कौन सी निकलती है, अलकनंदा, जो कि बद्रीनाथ में बहती है, बद्रीनाथ इसी के किनारे है। आगे बात करेंगे मिलाम ग्लेशियर, ये भी उत्तराखंड में, यहाँ से गौरी गंगा नदी निकलती है। चौराबाड़ी ग्लेशियर, ये ग्लेशियर जो उत्तराखंड वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सतोपंथ हो गया, मिलाम हो गया, चौराबाड़ी उत्तराखंड में है, यहाँ से मंदाकिनी नदी निकलती है जो कि केदारनाथ जिसके किनारे स्थित है, यहीं पे बाढ़ आई थी। आगे बात करेंगे सोना पानी ग्लेशियर, ये हिमाचल प्रदेश में है। बड़ा सिंगड़ी जो है हिमाचल प्रदेश में है। फिर गेफांग ग्लेशियर हिमाचल प्रदेश में है। बड़ा सिंगली सोना पानी यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सोना पानी हिमाचल प्रदेश में है। फिर जेमो ग्लेशियर कहाँ है, सिक्किम में, जेमो ग्लेशियर सिक्किम में स्थित है। तो ये ग्लेशियर हो गए कुछ इंपॉर्टेंट वाले। फिर अपवाह तंत्र की बात करें तो अपवाह तंत्र दो तरह का नॉर्मली जो एग्जाम में पूछा जाता है दो तरह का, तो वो है पूर्वानु पूर्वानुवर्ती जो अपवाह प्रतिरूप होता है उसमें क्या होता है कि नदियाँ अपने पुराने मार्ग को फॉलो करती हैं। जैसे बीच में कोई रेंज आ गई, सतलज नदी है या सिंधु नदी है या ब्रह्मपुत्र नदी है, पूरे हिमालय को काट कर दर्रे के माध्यम से एंटर होती है जब भारत में आती है तो, तो ये पुरानी नदियाँ हैं जो पहले से चल रही हैं और उनके कितने भी नए नए पर्वत बन जाए लेकिन अपना रास्ता नहीं बदलती हैं। तो ये पूर्वानुवर्ती अनुवर्ती हो गई सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र। फिर अनुवर्ती नदियाँ कौन सी होती हैं जो ढाल के हिसाब से किसी भी तरफ चली जाती हैं। इसमें कौन कौन सी है, बेतवा, चंबल, यमुना, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये सभी अनुवर्ती नदियों में आएंगी।
आगे बात करते हैं गंगा नदी तंत्र के बारे में। बहुत सारी चीज़ें पूछी जाती हैं और बार बार इसमें रिवीजन की ज़रूरत होती है। तो सबसे पहले पंच प्रयाग देख लेते हैं। पंच प्रयाग, इसमें क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है और थोड़ी सी कन्फ्यूजन में दिक्कत हो जाती है। विष्णु प्रयाग में किसका किसका संगम होता है, तो सब में लगभग अलकनंदा जरूर रहेगा। तो अलकनंदा एक ले लीजिए। विष्णु प्रयाग में धौली गंगा, विष्णु जी के मंदिर में हम जाते हैं तो पैर धोकर जाते हैं तो धौली गंगा हो गया। फिर नंद प्रयाग, नंद प्रयाग नाम से ही स्पष्ट है कि इसमें नंदाकिनी मिलेगी तो अलकनंदा और नंदाकिनी आ गया। फिर कर्ण प्रयाग, कर्ण जो थे वो बहुत दानी थे तो कर्ण दानी थे, तो किसका दान किया जाता है, पिंड दान किया जाता है। तो अलकनंद, अलकनंदा से यहाँ पे कौन सी नदी मिलती है आके, तो पिंड, यहाँ पे पिंडार नदी मिलती है, कर्ण प्रयाग में पिंडार। फिर रुद्रप्रयाग आता है तो रुद्रप्रयाग में अलकनंदा के साथ मंदाकिनी मिलती है। एक एक्स्ट्रा याद रखना है, रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी मिलेगी। फिर देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी मिल जाती है और वहाँ पे यहीं से आके इसका नाम गंगा हो जाता है। जो सी नदी गहरी रहती है उसी के नाम पे वो आगे बढ़ती है, लेकिन यहाँ पर अलकनंदा और भागीरथी की गहराई सेम है तो इसका नाम चेंज हो गया और इसका नाम गंगा हो गया देवप्रयाग से। तो इस तरह से ये पंच प्रयाग हो गए। ये यहाँ पे ये भी बना है फोटो। और यहाँ से अलकनंदा कहाँ से निकल रही है, तो बद्रीनाथ से। फिर इधर केदारनाथ से जो है मंदाकिनी नदी निकल रही है, गंगोत्री है ये, जहाँ से भागीरथी निकल रही है। फिर यमुनोत्री से गंगा नदी निकल रही है। नेक्स्ट है अलकनंदा का उद्गम कहाँ से होता है, तो ये बद्रीनाथ जो अभी हमने देखा था, बद्रीनाथ से। मंदाकिनी का उद्गम केदारनाथ से, भागीरथी का गंगोत्री से। अब गंगा नदी तंत्र ये पूरा देख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, इसमें बहुत सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं और थोड़ा थोड़ा इसमें कन्फ्यूजन होता रहता है। गंगा की बात करें तो गंगा यूपी में कहाँ से एंटर होती है, तो यूपी में एंटर होती है बिजनौर से। गंगा जो है उत्तर प्रदेश में बिजनौर ज़िले से घुसती है और बलिया ज़िले से बाहर चली जाती है, मतलब बिहार में एंटर हो जाती है। और अगर पूछा जाए गंगा नदी मैदानों में कहाँ से प्रवेश करती है, तो हरिद्वार से, उत्तराखंड में हरिद्वार से मैदानों में एंटर हो जाती है। उसके बाद बिजनौर से आके यूपी में एंटर हो जाती है। यमुना की बात की जाए तो यमुना जो है सहारनपुर से यूपी में एंटर होती है, सहारनपुर से आकर यूपी में एंटर होती है और ये जो है बिजनौर से आके एंटर होती है। कुछ दूर दो, दोनों जो है समांतर चलती रहती हैं। उसके बाद पहले यहाँ पे गंगा के बारे में देख लेते हैं। गंगा से सबसे पहली नदी यहाँ जो प्रमुख नदी आके मिलती है वो है रामगंगा। प्रमुख नदी पहली रामगंगा जो कि उत्तराखंड से आई हुई है, दूध टोली ग्लेशियर से निकलती है। रामगंगा जो है दूध टोली ग्लेशियर से निकलती है और कन्नौज में आकर गंगा से मिल जाती है। फिर अगली जो नदी है यहाँ पर, अगली जो प्रमुख नदी मिलेगी वो है यमुना नदी। यहाँ पे सबसे पहले यमुना नदी मिल रही है जो सबसे बड़ी नदी है। गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, तो यमुना नदी। यमुना जो है उत्तराखंड से आ रही है और यहाँ पर सहारनपुर से एंटर होते हुए पूरा जो है यहाँ पे प्रयागराज में आके गंगा से मिल जा रही है। अब प्रयागराज में जब ये गंगा से मिलेगी उसके बाद जब थोड़ी ही दूर चलेगी प्रयागराज में ही इसके बाद एक और नदी गंगा से आके मिलेगी जो कि है टोंस नदी। ये टोंस नदी भी प्रयागराज में ही गंगा से मिलती है, लेकिन यमुना के आगे थोड़ा जाकर। तो टोंस नदी हो गई। दो तरह की टोंस है, एक यमुना की सहायक है जो कि हिमाचल प्रदेश में बहती है, उत्तराखंड में बहती है, वो दूसरी टोंस है, वो यमुना की सहायक है। ये टोंस छोटी नदी है जो कि गंगा की सहायक है। आगे बात करेंगे, फिर कुछ दूर चलेगी तो यहाँ पे एक वरुणा नदी आके मिलती है वाराणसी में। वरुणा नदी वाराणसी में आकर मिलती है गंगा नदी से। और वरुणा कहाँ से निकलती है, तो फूलपुर से निकलती है, इलाहाबाद के पास से।
नेक्स्ट बात करेंगे, कुछ दूर आगे जाने पर गाजीपुर आएगा। गाजीपुर में इससे कौन सी नदी मिलेगी? तो यहाँ पे गोमती नदी आके इससे मिलेगी। गोमती कहाँ से निकली? तो फुलहर लेक, लेक से निकली है, पीलीभीत से, और आके मिल गई है गाजीपुर में जाके गंगा से। अब फुलहर मतलब ये गोमती नदी की भी एक सहायक नदी है जिसका नाम है सई नदी। ये है सई नदी। सई नदी कहाँ से निकलती है? तो भिजवान झील से निकलती है हरदोई में। भिजवान झील जो है इसका उद्गम है हरदोई में सई नदी का। फिर आगे जब ये बढ़ती है गंगा नदी, तब इससे इससे कौन सी नदी आके मिलती है? घाघरा नदी। घाघरा कहाँ से आई है? तो तिब्बत से आई है। घाघरा जो है तिब्बत के एरिया से आती है। और घाघरा की भी दो सहायक नदियाँ जो पूछी जाती हैं, तो एक तो हो गई राप्ती, दूसरी हो गई शारदा। ये मेन नदी है घाघरा, जिसको सरयू भी कहा जाता है, ये आके छपरा में मिल जाती है गंगा से। घाघरा जो है छपरा में मिलती है गंगा से, बिहार में। मतलब इसके बाद की जितनी नदियाँ वो सब बिहार में ही मिलेंगी, यूपी से बाहर हो गई हैं। तो घाघरा की सहायक नदी कौन सी है? शारदा है, जो कि पिथौरागढ़ उत्तराखंड से आती है। शारदा नदी पिथौरागढ़ उत्तराखंड से आती है शारदा नदी। और इसके बाद जो अगली है वो है राप्ती नदी। राप्ती नदी नेपाल से आती है, गोरखपुर इसी के किनारे स्थित है राप्ती नदी के, और घाघरा में मिलती है। अगली जो यहाँ पर आती है गंगा में मिलने वाली नदी वो है सोन नदी। पटना में आकर मिलती है ये गंगा नदी से सोन नदी। और कहाँ से निकलती है? तो अमरकंटक से निकलती है। अमरकंटक से तीन प्रमुख नदियाँ निकलती हैं। एक तो इधर आती है सोन नदी, एक इधर जो चली जाती है नर्मदा नदी जो कि खंबात की खाड़ी में जाके गिरती है। फिर एक नदी निकलती है जो कि महानदी है, जो कि छत्तीसगढ़ होते हुए उड़ीसा में जाके बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो अमरकंटक से ही सोन नदी आती है मध्य प्रदेश से। आगे थोड़ा चलने पर हाजीपुर आता है। हाजीपुर में इससे कौन सी नदी मिलेगी? तो गंडक नदी। तो यहाँ पे घाघरा के बाद कौन सी आएगी? गंडक। इस क्रम में यहाँ पे क्रम भी पूछा जा सकता है कि पहले रामगंगा, फिर वरुणा, फिर गोमती, फिर घाघरा, फिर गंडक। गंडक नेपाल से आती है और आके गंगा में मिलती है हाजीपुर में। आगे बात करेंगे फिर बागमती आती है, कोसी, महानंदा, ब्रह्मपुत्र, ये सब उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस क्रम पता होना चाहिए। गंडक के बाद कौन सी मिलती है? तो बागमती मिलती है, नेपाल से आती है। फिर कोसी मिलती है, नेपाल से आती है, और ये अपना मार्ग बहुत बदलती है, इसलिए इसे बिहार का शोक कहा गया है। बहुत बाढ़ वगैरह इसकी वजह से आती है। फिर महानंदा नदी ये कहाँ से निकलती है? महानंदा ये निकलती है पगला सोरा से। पगला सोरा जलप्रपात है एक दार्जिलिंग में। दार्जिलिंग कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। तो महानंदा नदी पश्चिम बंगाल से आती है दार्जिलिंग से, और आके मालदा के पास पश्चिम बंगाल में मालदा में मिलती है गंगा से। फिर एक काम यहाँ पे और होता है कि गंगा से एक नदी यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटरीज को कहा जाता है, इससे अलग हो जाती है। गंगा से एक धारा जो है अलग बहने लगती है, इसका नाम है हुगली। ये जो हुगली है ये कलकत्ता में बहती है। हुगली नदी जो है कलकत्ता में बहती है और गंगा से अलग होकर आई है ये। और हुगली की सहायक नदी कौन सी है? तो दामोदर इसकी प्रमुख सहायक नदी है हुगली की। अब पश्चिम बंगाल के बाद गंगा नदी जो है बांग्लादेश में एंटर हो जाती है और इसका नाम जो होता है पद्मा हो जाता है। और यहीं पर इसे पश्चिम बंगाल बंगाल में ही, पश्चिम बंगाल में नहीं, बंगाल में इसे ब्रह्मपुत्र आके मिलती है। और ब्रह्मपुत्र का नाम बंगाल में क्या हो जाता है? तो ब्रह्मपुत्र का नाम जमुना हो जाता है और गंगा का नाम पद्मा हो जाता है। फिर लास्ट में जब ये दोनों धाराएं मिलकर थोड़ा और आगे बढ़ती हैं तो इससे एक मेघना नदी आके मिलती है। उसके बाद मेघना के नाम से ही ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो ये पूरी कहानी थी गंगा नदी तंत्र की।
अब कुछ और चीज़ें यहाँ पर यमुना का भी देख लेते हैं। यमुना का भी पूरा बना हुआ है। ये हो गई यमुना नदी। यमुना नदी उत्तराखंड से आती है, प्रयागराज में आके गंगा से मिलती है। पहली नदी जो यहाँ से प्रमुख यमुना में मिल रही है वो कौन सी है? तो टोंस नदी। टोंस नदी यूपी में नहीं बहती, याद रखिएगा। टोंस नदी उत्तराखंड में बहती है, हिमाचल प्रदेश में बहती है, यमुना की सहायक नदी है। फिर अगली जो नदी ये यूपी में मिलती है हिंडन नदी। ये सहारनपुर में शिवालिक रेंजेस से निकलती है हिंडन नदी, थोड़ी दूर में बहती है गाजियाबाद वाले एरिया में। तो ये हो गई हिंडन नदी। टोंस के बाद हिंडन आएगी। फिर जो प्रमुख नदी निकलती है, ये पूछा जाता है कि यमुना की जो ये दाहिने तट से मिलने वाली न, से मिलने वाली नदी कौन सी है, तो ये सभी दाहिने तट वाली हैं। और इधर वाली जो थी ये बाएं तट की दो नदियां हैं, टोंस और हिंडन। टोंस और हिंडन जो है बाएं तट से मिलती हैं यमुना से। अब पहली नदी जो है दाहिने तट से मिलने वाली वो है चंबल नदी, प्रमुख नदी। ये हो गई चंबल नदी जो कि जाना पावा पहाड़ी से निकलती है मध्य प्रदेश में महू से। चंबल नदी महू से निकलती है जाना पावा पहाड़ी से। और इस चंबल की सहायक कौन कौन सी है? तो क्षिप्रा नदी जिसके किनारे उज्जैन स्थित है, क्षिप्रा नदी के किनारे उज्जैन है ये नदी, और काली सिंध नदी और पार्वती नदी, और इधर बनास नदी। चंबल की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो एक हो गई क्षिप्रा उज्जैन के किनारे वाली, फिर काली सिंध हो गई, पार्वती हो गई और एक ये हो गई बनास। फिर आती है चंबल के बाद जो नदी मिलती है यमुना से, ये तो हो गई पूरी चंबल। फिर ये हो गई सिंध। चंबल के बाद कौन सी नदी मिलेगी? सिंध। और सिंध कहाँ पे आके मिलती है यमुना से? तो इटावा के पास। फिर एक नदी आती है, और ये सिंध नदी कहाँ से निकलती है? मालवा पठारों से, विदिशा मध्य प्रदेश। ये सभी नदियाँ मध्य प्रदेश से ही आती हैं चारों। फिर रायसेन जिले से, मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से विंध्य रेंजेस से निकलती है बेतवा नदी, जो कि हमीरपुर में आके यमुना से मिल जाती है। फिर केन नदी, ये केन नदी निकलती है कैमूर रेंजेस से कटनी में, और उसके बाद बांदा में आकर मिल जाती है यमुना से। तो चंबल, सिंध, बेतवा, केन, ये इटावा, फिर ये इटावा, हमीरपुर, बांदा, ये आके आपस में गंगा यमुना से मिल जाती हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे यमुना की सहायक नदियों में बाईं बाईं ओर से जो मिलने वाली नदियाँ थी, जो बाईं ओर से मिल रही थी, उसमें कौन कौन सी प्रमुख थी? टोंस, हिंडन, उसके बाद करेन और सेंगर। करेन और सेंगर इसमें मैप में लिखी हुई नहीं है, लेकिन करेन और सेंगर भी यमुना की सहायक नदियाँ हैं जो पूछी जाती हैं। इसमें सेंगर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यमुना के बाएं तट से मिलने वाली नदियाँ हैं टोंस, हिंडन, करेन और सेंगर। यमुना नदी की लंबाई कितनी है? तो तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर, तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर। यहाँ पे गंगा नदी की लंबाई कितनी थी? तो गंगा नदी की लंबाई थी पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर। नेक्स्ट यहाँ पे चलेंगे, गंगा की सहायक नदियाँ पश्चिम से पूर्व एक बार देख लीजिए। अभी हमने मैप में जो देखा था, रामगंगा, यमुना, टोंस, उसके बाद गोमती, फिर घाघरा, सोन, गंडक, बागमती, कोसी, महानंदा, ब्रह्मपुत्र, मेघना। चंबल नदी जो भी हमने देखा था यमुना की सहायक नदी है चंबल नदी, जो कि पहली नदी मिल रही थी यमुना यमुना से। अगर इस इस तरफ से बात की जाए दाहिनी तरफ से तो तो ये जो है बीहड़ बनाती हुई चलती है, उत्खात करती हुई, खोदती हुई चलती है। तो आपने देखा होगा जिसमें शोले मूवी में जहाँ पे गब्बर रहता है वो वाला एरिया पूरा चंबल वाले डाकुओं का एरिया है। तो वो जिस तरह से व्यू दिखता है उसका बीहड़ जैसा इलाका जो दिखता है वो चंबल नदी के द्वारा बना हुआ है। आगे बात करेंगे सिंधु नदी, सिंधु नदी इसकी लंबाई कितनी है? 2880 किलोमीटर। 2880 किलोमीटर बहुत लंबी नदी है ये सिंधु नदी। भारत में कितने किलोमीटर बहती है? तो 1114 किलोमीटर। भारत में 1114 किलोमीटर भारत, और इसके अलावा ये पाकिस्तान में बहती है, उसके बाद जाकर अरब सागर में गिरती है पाकिस्तान के थ्रू ही। तो सिंधु के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले सिंधु नदी कहाँ से निकलती है? तो मानसरोवर के पास सिंगी खम्पान एक ग्लेशियर है, वहाँ से निकलती है। और इसके बाद इसकी जो सहायक नदियाँ हैं उसको पंचनद कहा जाता है। अब इधर वाली जो सहायक नदियाँ हैं उसको बाद में देखेंगे। ये वाली जो इधर वाली हैं ये इंडिया में है सभी, जितनी इधर वाली नदियाँ हैं इसको देखते हैं। पहली नदी जो मिलती है, मेन नदी जो इससे मिलती है सिंधु नदी से, वो है चेनाब नदी। ये मोटी वाली जो है चेनाब नदी से मिलती है। बाकी जो नदियाँ हैं वो चेनाब से आके मिलती हैं। मेन नदी एक जो सिंधु से मिलती है वो है चेनाब नदी। बाकी जो पंचनद वाली नदियाँ हैं वो चेनाब से आकर मिलती हैं। देखिए सबसे पहले झेलम आके मिलेगी यहाँ पर चेनाब से। झेलम जो है कहाँ से निकलती है? वेरीनाग से। झेलम आके निकलेगी, मिलेगी चेनाब से। फिर चेनाब जो है, चेनाब के बारे में जान लेते हैं। तो ये दो नदियों से मिलकर बनी, एक चंद्र नदी एक भागा नदी। ये दोनों नदियाँ चंद्र और भागा जो है बड़ा लाचा दर्रा के दोनों साइड से बहती हैं। उसके बाद चेनाब का निर्माण कर देती हैं, चेनाब में आके बाकी सब मिल जाती हैं। एक तो हो गई झेलम, दूसरी हो गई यहाँ पर रावी मिल रही है चेनाब से। रावी कहाँ से निकलती है? तो रोहतांग दर्रे के पास में हिमाचल प्रदेश से निकलती है। रावी रोहतांग दर्रे के पास से निकलती है। फिर आती है यहाँ पर सतलज मिलती है। सतलज कहाँ से आ रही है? तो राकस ताल ये तिब्बत से आ रही है। दो नदियाँ प्रमुख जो हैं ये तिब्बत से आती हैं। एक तो हो गई राकस ताल, एक तो हो गई ये सिंधु नदी, दूसरी हो गई ये सतलज नदी। और एक जो ब्रह्मपुत्र नदी वो इधर साइड नहीं है, ब्रह्मपुत्र रेंज में पढ़ेंगे, ब्रह्मपुत्र वाली नदियों के सेक्शन में। अब सतलज के बारे में एक चीज़ पूछा जाता है कि कहाँ से भारत में एंटर होती है। ये आती तो है तिब्बत से, लेकिन यहाँ पे एक पास है, एक दर्रा है जिसका नाम है सिपकीला दर्रा। तो सिपकीला दर्रे से होकर ये भारत में एंटर होती है। सभी दर्रों को देखेंगे इसी वीडियो में, तो अभी आगे है दर्रे भी आएंगे। तो रोहतांग दर्रे से एंटर होती है सतलज नदी और उसके बाद आगे बढ़ती हुई चेनाब से आकर मिल जाती है। अब यहाँ पर सतलज नदी की भी एक सहायक नदी है जो कि व्यास नदी है। जितनी भी ये नदियाँ चारों पांचों, इसमें सिर्फ एक ब्यास नदी है जो पूरी तरह से बाहर भारत में बहती है, ना पाकिस्तान जाती है ना तिब्बत से आती है, ये पूरी तरह से भारत में बहती है। पंच नदियों में ये आती है ब्यास नदी जो कि सतलज की सहायक नदी है। तो ब्यास कहाँ जाके मिलती है? सतलज में। और बाकी नदियाँ किस में जाके मिलती है? तो चेनाब में। और चेनाब किससे मिलती है सीधे? तो यहाँ पे सिंधु नदी से। अब एक चीज़ इसमें पूछा जाता है कि जो चारों पांचों नदियाँ इनका क्रम, तो पहले सिंधु नदी आती है उत्तर से दक्षिण, पहले देखिए सिंधु, फिर झेलम, फिर चेनाब, रावी, सतलज। रावी के पहले सतलज के पहले व्यास भी आ जाती है, अगर ये क्रम में लिखा हुआ होता है, कभी कभी नहीं लिखा रहता है व्यास को। तो फिर से देख लीजिए, सिंधु, झेलम, चेनाब, रावी, व्यास और सतलज, ये सभी नदियाँ हैं। और यहाँ पे हमने देखा था दो नदी है जो कि झेलम की सहायक नदी है। दो नदी कौन कौन सी? कन्हर और किशनगंगा। वैसे तो कई नदियां होंगी झेलम की सहायक, लेकिन मेन नदी जो है कन्हर और किशनगंगा किसकी सहायक नदी है? तो झेलम की। अब ये वाले जो दाहिने हाथ से आके मिलती है, दाहिने तट से आके मिलती है सिंधु से, वो कौन कौन सी नदियां हैं? तो दाहिनी ओर से श्योक मिलती है, नुब्रा मिलती है, श्योक की सहायक है नुब्रा, श्योक हो गई, नुब्रा हो गई, ये सभी सहायक नदियों में ही कही जाती हैं सिंधु की। उसके बाद गिलगिट हो गई, काबुल नदी हो गई, स्वात नदी हो गई, अफगानिस्तान में आके ये सब मिलती हैं। कुर्रम नदी हो गई, तोची नदी हो गई, कुर्रम, तोची, फिर गोमल नदी हो गई, कंवर, छोब, ये सभी नदियाँ जो हैं सिंधु की सहायक नदियाँ हैं। नुब्रा, श्योक, गिलगिट, स्वात, काबुल, कुर्रम, तोची, गोमल, कंवर, छोब, अभी आगे बहुत सारी देखेंगे और भी हैं। तो ये जो है सिंधु की सहायक नदियाँ सभी। ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है ये वाली याद रखिएगा कौन किससे मिल रही है। नेक्स्ट है यहाँ पे जहाँ पे ब्यास से ब्यास मिलती है आगे सतलज से, यहाँ पर एक डैम बना है जिसका नाम है हरके डैम, ये याद रखना है। ब्यास और सतलज का जहाँ मिलन होता है यहाँ पर जो डैम है उसका नाम है हरके डैम। ब्यास को छोड़कर सभी जो है पाकिस्तान जाकर पहले जाने से पहले चेनाब से मिलती हैं, लेकिन ब्यास जो है पूरी तरह से भारत में है। अब पंचनद के दोआब भी पूछे जाते हैं। बिष्ट दोआब किसे कहा जाता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है कई बार। बिष्ट दोआब जो है ब्यास और सतलज के बीच का जो एरिया है, ब्यास और सतलज के बीच का जो एरिया है इसको कहते हैं बिष्ट दोआब। वा से हो गया बिष्ट, उसके बाद टा से हो गया सतलज। फिर बारी दोआब जो है ब्यास और रावी के बीच में है, ब्यास और रावी के बीच में जो है बारी दोआब है। फिर रचना दोआब जो है रचना और रावी और चेनाब के बीच में है, रचना दोआब रावी और चेनाब के बीच में है। थोड़ा थोड़ा नाम से थोड़ा बोलने में देखिए मैच कर रहा होगा, रचना जो है रावी और चेनाब। फिर आता है यहाँ पर चाज दोआब। चाज दोआब कहाँ है? तो चेनाब और झेलम के बीच में स्थित है, चाज, चेनाब और झेलम। तो ये पांचों जो हैं ये पंचनद के जो दोआब हैं ये काफ़ी पूछे जाते हैं, मैचिंग वगैरह में भी पूछे जाते हैं, तो नाम से स्पष्ट हो जाएगा आप एक दो बार बोलेंगे तो। सिंधु के बाएं तट से मिलने वाली नदी कौन सी है? बाएं तट से जो आकर मिलती है ये वाले तट से, ये कौन कौन सी सभी इसमें दर्शाई नहीं गई हैं। तो पंचनद जितने भी हैं चेनाब वगैरह, चेनाब से सभी आके मिलती हैं, सारी नदियाँ चेनाब से आके मिलती हैं और चेनाब सिंधु से मिलती है। तो पंचनद जो है सभी नदियों को सिंधु की सहायक ही कहा जाता है। फिर जास्कर नदी आके मिलती है बाएं तट से ही, सियांग मिलती है, सिगार मिलती है, सियांग और सिगार। नेक्स्ट है यहाँ पर सिंधु से दाएं तट से मिलने वाली नदी कौन कौन सी है? तो श्योक हो गई, काबुल, कुर्रम, तोची जो भी हमने देखा था, नुब्रा, उसके बाद गोमल, गिलगिट, ये सभी जो हैं सिंधु से दाएं तट से आकर मिलती हैं, दाएं तट से। नेक्स्ट बात करेंगे ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में। ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई कितनी है? तो उनतीस सौ किलोमीटर है। सबसे लंबी नदी इन नदियों में जितनी भी हमने पढ़ी सबसे लंबी है ब्रह्मपुत्र नदी। भारत में इसकी लंबाई नौ सौ सोलह किलोमीटर है। भारत में लंबाई नौ सौ सोलह किलोमीटर। उद्गम कहाँ से होता है? तो चेमा यंगडुंग ग्लेशियर जो है वहाँ से इसका उद्गम होता है, चेमा यंगडुंग ग्लेशियर।
नेक्स्ट बात करेंगे दाहिनी ओर से इससे कौन कौन सी नदी आकर मिलती है ब्रह्मपुत्र से। तो ये मान लीजिए ब्रह्मपुत्र नदी है, दाहिनी ओर से कौन कौन सी आके मिल रही है। कोई व्यक्ति अगर इधर की तरफ जा रहा है तो उसका दाहिना हाथ इधर ही रहेगा। तो इसी तरह से फाइंड आउट कर लिया करिए। अगर आप खड़े हैं, अगर नहीं समझ में आ रहा दाहिने बाएं तो अपने हिसाब से है, कोई व्यक्ति इधर आ रहा है तो ये दाहिना हो गया, ये बायां हो गया। दाहिने तट से कौन कौन सी नदी आकर मिल रही है, तो सुबनसिरी, कामेंग, कामेंग को आ, आ, कामेंग को केवल अरुणाचल प्रदेश में कामेंग कहते हैं, उसके आगे जब ये बैठती है तब इसको जिया भरेली कहा जाता है। तो कोई भी ऑप्शन रह सकता है, जिया भरेली किसकी सहायक है, ब्रह्मपुत्र की। कामेंग किसकी सहायक है, सहायक है तो ब्रह्मपुत्र की। तो सुबनसिरी हो गई, कामेंग हो गई, मानस नदी, संकोश, रंडक, जलढाका और तीस्ता। तीस्ता यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, इसका उद्गम कहाँ से होता है तीस्ता का, तो चोलामू झील से होता है। चोलामू झील जो कि सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है, सिक्किम में स्थित है ये झील। तो वहाँ से तीस्ता नदी निकलती है और इसकी सहायक नदी भी एक है। तीस्ता की सहायक कौन सी है, रंगीत। तो तीस्ता सिक्किम में बहती है और ब्रह्मपुत्र से आकर मिलती है, सहायक है रंगीत। ये हो गई सुबनसिरी, कामेंग, मानस, संकोश, रंडक, जलढाका, तीस्ता, सभी इस एरिया से आकर मिलती हैं ब्रह्मपुत्र से। अब बाईं ओर से कौन कौन सी मिलती है, सियांग, दिबांग, लोहित, बूढ़ी दिहांग, धनसिरी, कोपिली। सियांग, दिबांग, लोहित, बूढ़ी दिहांग, धनसिरी और कोपिली जो है ये सभी बाएं तट से आकर मिलने वाली नदियां हैं। आगे बात करेंगे अब अरब सागर में गिरने वाली नदी कौन कौन सी है। तो अब अगर अरब सागर में गिरती है यहाँ पर मादर नदी, शतरंगी नदी, साबरमती, माही। माही नदी वही है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। इसके अलावा विश्व में अगर बात करें मकर रेखा को दो बार कौन सी काटती है, तो लिम्पोपो नदी काटती है, जो हमने अफ्रीका महाद्वीप में देखा था, दक्षिण अफ्रीका में लिम्पोपो बहती है, मकर को दो बार काटती है। फिर नर्मदा नदी है, अरब सागर में गिरती है, अरब, अरब सागर में गिरने वाली सबसे लंबी है नर्मदा। फिर तापी नदी आती है, फिर मांडवी, जुआरी, शरावती, गंगावेली, पेरियार, भरतपूजा। फिर से देख लेते हैं। सबसे पहले गुजरात में यहाँ पे आ, कौन कौन सी है, तो भादर है, सतरंगी है, भारत भादर और सतरंगी। उसके बाद लूनी नदी यहीं पर एक बहती है जो कि कच्छ के रण में आकर विलीन हो जाती है। लूनी नदी वही नदी है जो नमकीन पानी रखती है, मतलब इसके अंदर बहुत नमकीन पानी होता है, क्योंकि राजस्थान वाले एरिया जो है यहाँ पे लवण ज़्यादा पाए जाते हैं, नमकीन ज़्यादा पाई जाती है, तो नमकीन नदी भी इसको कहा जाता है। और उसके बाद कच्छ के रण में आके विलीन हो जाती है, सागर में नहीं जाती है। इसके अलावा अगली नदी जो है वो साबरमती नदी, ये जयसमंद झील से निकलती है राजस्थान में। माही नदी विंध्य रेंज से निकलती है मध्य प्रदेश से। फिर नर्मदा नदी जो कि भ्रंश घाटी से निकलती है, अमरकंटक रेंज से निकलती है मध्य प्रदेश में, और आके यहीं पर खंबात की खाड़ी में गिरती है। सभी अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ हैं। फिर तापी, तापी जो है बैतूल जिले से निकलती है मध्य प्रदेश में और आके जो है खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। फिर मांडवी नदी निकलती है, मांडवी और जुआरी दोनों गोवा की नदियाँ हैं अरब सागर में गिरने वाली। फिर शरावती और गंगावेली दोनों कर्नाटक की नदियाँ जो कि अरब सागर में गिरती हैं। फिर केरल की दो नदियाँ पेरियार और भरतपूजा, ये सभी अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ हैं।
अब यहाँ पे नर्मदा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, क्योंकि नर्मदा अरब सागर में गिरने वाली सबसे लंबी नदी, इधर वाली जितनी भी नदियाँ याद रखिएगा ये सभी एस्चुरी का निर्माण करती हैं, डेल्टा नहीं बनाती हैं। और बंगाल की खाड़ी में जितनी नदियाँ गिरती हैं वो सभी डेल्टा का निर्माण करती हैं। तो नर्मदा नदी के बारे में इसकी लंबाई तेरह सौ बारह, तेरह बारह ऐसे याद रखिए, तेरह सौ बारह किलोमीटर है, तेरह बारह किलोमीटर है। भ्रंश घाटी में बहती है। उद्गम अमरकंटक से होता है मध्य प्रदेश से। सहायक नदियाँ नर्मदा की कौन कौन सी हैं? तो तवा है, बरनेर है, दूधी, शक्कर, हिरन, बरना, कोनार, माचक, ये सभी नर्मदा की सहायक सहायक नदियाँ। सबसे इंपॉर्टेंट जो पूछी जाती है तवा, शक्कर, हिरन और बरनेर, ये सभी जो है नर्मदा की सहायक नदियाँ हैं। इसके अलावा इस पर एक जलप्रपात है, एक वाटरफॉल है जिसका नाम है कपिल धारा, या फिर इसी को धुआंधार जलप्रपात भी कहा जाता है, जो कि जबलपुर में स्थित है मध्य प्रदेश में, और नर्मदा नदी पर स्थित है ये। नेक्स्ट बात करेंगे तापी नदी, इसकी लंबाई कितनी है? तो सात सौ बासठ किलोमीटर है। उद्गम होता है मुल्ताई पहाड़ी से, बैतूल जिले से, मध्य प्रदेश में। तापी का उद्गम मध्य प्रदेश में होता है। तापी नदी बहती कहाँ है? तो गुजरात में, गुजरात के सूरत जो है इसके किनारे, तापी के किनारे स्थित है, पूछा जा चुका है। इसके अलावा तापी की कुछ परियोजनाएं जैसे काकरापार और उकाई परियोजना, दोनों गुजरात में स्थित हैं, तापी नदी पर हैं, दोनों गुजरात में हैं। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर तापी क्या हो गया। अगला है यहाँ पर दक्षिण भारत की नदियाँ। तो दक्षिण भारत की नदियाँ अपने प्रौढ़ावस्था में, मतलब पुरानी नदियाँ हैं, बूढ़ी हुई नदियाँ हैं, और जितनी हिमालय की नदियाँ हैं वो सब नई नदियाँ हैं। अब कौन कौन सी इसका क्रम पूछा जाता है, जिस क्रम में लिखी है ये क्रम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी तरह से क्वेश्चन बनते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हुगली, और हुगली से आकर मिलती है दामोदर, हुगली से आकर यहाँ पर दामोदर मिलती है। फिर अगला है यहाँ पर हुगली हो गई, दामोदर हो गई, फिर स्वर्ण रेखा, पहले स्वर्ण रेखा, फिर वैतरणी, फिर ब्राह्मणी, महानदी, ये सभी जो है उड़ीसा की नदियाँ हैं। स्वर्ण रेखा, वैतरणी, ब्राह्मणी, महानदी, फिर गोदावरी है, गोदावरी है। अगली यहाँ पर कृष्णा, पेन्नार, कावेरी, वेंगई और ताम्रपर्णी। इसी क्रम में याद रखना है, हुगली, उसके बाद स्वर्ण रेखा, फिर वैतरणी, फिर ब्राह्मणी, वैतरणी और ब्राह्मणी जो दोनों जो है भीतरकनिका नेशनल पार्क जो है, भीतरकनिका जो है उड़ीसा में स्थित है, वहीं पर ये दोनों नदियाँ बहती हैं उसी पार्क से होकर, तो ये याद रखिएगा। फिर महानदी आती है, फिर गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, फिर कावेरी, फिर वेंगई, फिर ताम्रपर्णी, सभी नदियाँ इसी क्रम में याद रखनी है। आगे बात करेंगे जो नदियाँ हैं इनके बारे में भी कुछ चीज़ें, जैसे महानदी प्रमुख नदी है, आठ सौ इक्यावन किलोमीटर इसकी लंबाई है, और इन नदियों नदियों की जो सहायक नदियाँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे एग्जाम में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कृष्णा, कावेरी वगैरह की जो सहायक रहती हैं। तो महानदी का उद्गम कहाँ से होता है? सिवा सिहावा पहाड़ी से छत्तीसगढ़ में अमरकंटक से होता है। सिहावा के पास से अमरकंटक से इसका उद्गम होता है। और इसके अलावा ये जाती कहाँ पर है? तो पहले छत्तीसगढ़ जाती है, उसके बाद उड़ीसा जाती है, फिर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। सहायक नदी कौन कौन सी है महानदी की? तो ब्राह्मणी वैतरणी जो है महानदी की ही सहायक नदी है। इसके अलावा महानदी के किनारे एक प्रमुख जो शहर है वो है कटक। कटक में किसी महापुरुष का जन्म हुआ था, तो उनका नाम जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा अगर वीडियो आपको यूज़फुल लग रहा हो, पसंद आ रहा हो, तो लाइक सब्सक्राइब वगैरह कर दिया करिए। आगे बात करेंगे महानदी के बाद गोदावरी, गोदावरी को दक्षिण गंगा भी कहा जाता है। तो अगर बात करें दक्षिण गंगा की तो वो है गोदावरी, लेकिन अगर इसी में भारत लग जाए, दक्षिण भारत की गंगा किसको कहा जाता है तो वो है कावेरी। इसके अलावा गोदावरी के बारे में एक और ख़ास बात कि दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है, इसको दक्षिण गंगा भी कहा जाता है और दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी भी है। कितने किलोमीटर है? चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। उद्गम कहाँ से होता है? तो महाराष्ट्र के नासिक से त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ियों से, त्र्यंबकेश्वर से इसका उद्गम होता है गोदावरी का। अपवाह क्षेत्र इसका क्या क्या आता है सभी सहायक नदियों को लेकर? तो महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा उड़ीसा जो है इसके गोदावरी नदी के अपवाह क्षेत्र हैं। अब इसकी सहायक नदियाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। गोदावरी की जितनी भी सहायक नदियाँ हैं सब एग्जाम में बहुत पूछी जाती हैं। तो प्रवरा है, पूर्णा है, मंजरा, पेनगंगा, वेनगंगा, प्राणहिता। प्राणहिता जो है पेनगंगा, वेनगंगा और वर्धा को मिलाकर बनती है प्राणहिता। ये सभी इंद्रावती है इसकी सहायक नदी जो कि छत्तीसगढ़ में बहती है। मनेर नदी है, सबरी नदी है। तो ये नदियाँ पूछी जाती हैं इनमें से कौन सी गोदावरी की नहीं है, या फिर मैचिंग में आ जाता है कि कौन सी कृष्णा की है, कौन सी गोदावरी की है। तो प्रवरा, पूर्णा, मंजरा, पेनगंगा, वेनगंगा, प्राणहिता, इंद्रावती, मनेर और सबरी किसकी है? गोदावरी की। और यहाँ गोदावरी नदी पर कुछ परियोजनाएं भी हैं, पोलावरम और कालेश्वरम। ये परियोजनाएं किस पर स्थित हैं? गोदावरी नदी पर, पोलावरम और कालेश्वरम। और गोदावरी नदी के किनारे जो प्रमुख नगर बसे हुए हैं, नासिक है गोदावरी के किनारे, जहाँ से ये निकलती है, त्र्यंबकेश्वर से निकलती है, उसी के किनारे नासिक है। यहाँ पे कुंभ मेला भी लगता है। इसके अलावा औरंगाबाद भी गोदावरी के किनारे है, नागपुर भी गोदावरी के किनारे, तीनों कहाँ के हैं? महाराष्ट्र के। इसके अलावा राजमुंद्री, राजमुंद्री किसके लिए फेमस है? तंबाकू के लिए। तंबाकू का बोर्ड भी यहाँ पर स्थित है आंध्र प्रदेश में। राजमुंद्री किस नदी के किनारे? गोदावरी की। अगली जो नदी है वो है कृष्णा नदी। इसकी लंबाई कितनी है? चौदह सौ एक मीटर, चौदह सौ एक मीटर। इसी क्रम में हम देखते जा रहे हैं कृष्णा नदी, गोदावरी के बाद कृष्णा प्रमुख नदी, चौदह सौ एक किलोमीटर। उद्गम कहाँ से होता है? तो उद्गम होता है महाबलेश्वर से। महाबलेश्वर कहाँ पर है? तो महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से इसका उद्गम होता है कृष्णा का। किन किन राज्यों में बहती है? तो महाराष्ट्र में बहती है, कर्नाटक में, तेलंगाना में, आंध्र प्रदेश में। कृष्णा की सहायक नदियाँ कौन कौन सी है? भीमा, तुंगभद्रा, मूसी, अमरावती, कोयना, पंचगंगा, दूधगंगा, घाटप्रभा, मालप्रभा। इसकी जो है भारी भरकम नाम है, जितने भी भारी भरकम नाम है सब कृष्णा की सहायक हैं। भीमा, तुंगभद्रा, मूसी, अमरावती, कोयना, पंचगंगा, दूधगंगा, घाटप्रभा, मालप्रभा। अभी अमरावती एक और नदी आएगी, वो देखेंगे अभी हम कावेरी वाली सहायक में। तो एक कृष्णा की सहायक है, दूसरी कावेरी, वो दूसरी अमरावती है। आगे बात करेंगे अब कावेरी नदी की। ये 800 किलोमीटर इसकी लंबाई है कावेरी नदी की। इसको दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। दक्षिण गंगा किसको कहते हैं? केवल दक्षिण गंगा रहे तो गोदावरी को, दक्षिण भारत की लग जाए तो कावेरी को। इसकी लंबाई है 800 मीटर किलोमीटर। और उद्गम कहाँ से होता है? तो ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से होता है, कर्नाटक से। कर्नाटक में उसका उद्गम होता है कावेरी का। सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो इसमें सब में ई लगा होगा, बड़ी की मात्रा लास्ट में। हेमावती, शिमसा, अर्कावती, काबिनी, भवानी, नोयल, अमरावती, इस तरह की मतलब भवानी टाइप की जो नदियां हैं वो सभी किसकी सहायक हैं? तो कावेरी की। हेमावती, सिमसा, अर्कावती, काबिनी, भवानी, नोयल, अमरावती सब कावेरी की सहायक नदियां हैं।
नेक्स्ट बात करेंगे पेन्नार नदी, पाँच सौ सत्तानवे किलोमीटर है। सबकी यहाँ पर लंबाई इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये याद रखिए कि सबसे लंबी जो है वो गोदावरी है, जो दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी वो गोदावरी है। आगे बात करेंगे वैगई की, तो दो सौ अट्ठासी किलोमीटर है। उद्गम कहाँ से होता है? तो वर्षानंद की पहाड़ियों से होता है, वर्षानद की पहाड़ियों से, जो कि तमिलनाडु में है। तो वैगई का उद्गम तमिलनाडु में ही होता है। नेक्स्ट बात करेंगे झीलों की। यहाँ पर झीलों से भी बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो छोटी झीलें हैं उनसे ज़्यादा क्वेश्चन अब आने लगा है, जिसका नाम ही लोगों ने नहीं सुना होता है, तो उस तरह से यहाँ पे क्वेश्चन करेंगे। भारत की सबसे बड़ी झील कौन सी है, या फिर सबसे बड़ी पूछा जाए, या फिर सबसे बड़ी लैगून झील पूछा जाए, या फिर सबसे बड़ी खारे पानी की झील, तीनों में एक ही आंसर होगा, चिल्का झील, जो कि उड़ीसा में स्थित है। चौड़ाई इसकी कितनी है? तो लगभग बीस किलोमीटर इसकी चौड़ाई है, लंबाई है इसकी लगभग साठ किलोमीटर। ये कहाँ पर है? उड़ीसा में स्थित है चिल्का लेक। सबसे बड़ी लैगून झील है, सबसे बड़ी खारे पानी की झील है और सबसे बड़ी झील भी है। नेक्स्ट बात करेंगे भारत की किस झील का पानी सबसे खारा है। ये खारे पानी की सबसे झील बड़ी झील तो है, लेकिन सबसे ज़्यादा खारा पानी किसमें है, किसका पानी ज़्यादा खारा है? तो ये है सांभर नदी का, जो कि सांभर झील का, जो कि राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट बात करेंगे, अगर पूछा जाए खारे पानी की सबसे बड़ी अंतःस्थलीय झील कौन सी है, तो ये है सांभर झील। देखिए एक बार पीसीएस में एक क्वेश्चन पूछा गया था और उसमें जो आंसर की में आंसर माना गया था वो चिल्का लेक माना गया था। पूछा गया था कि सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है, तो उसमें आंसर था सा, सांभर झील। लेकिन उसमें इस, अगर अंतःस्थलीय लिखा होता तब तो सांभर होती। ओवरऑल केवल खारे पानी की झील की बात करें तो चिल्का ज़्यादा बड़ी है। अगर किसका पानी ज़्यादा खारा है इस तरह से क्वेश्चन आए तो सांभर का पानी ज़्यादा खारा है, और अगर आए अंतःस्थलीय कौन सी सबसे बड़ी है तो सांभर है, क्योंकि चिल्का लेक जो है लैगून झील झील है जो कि समुद्र के किनारे होती है। नेक्स्ट बात करेंगे मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तो वो है वुलर झील। मीठे पानी की सबसे बड़ी झील वुलर झील जम्मू कश्मीर में है। सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है जो हाथ से मतलब इंसानों के द्वारा बनाई गई है, तो गोविंद बल्लभ पंत सागर, जो कि रिहंद नदी पर स्थित है सोनभद्र में, अपने यूपी में स्थित है गोविंद बल्लभ पंत सागर। गोविंद बल्लभ के नाम से कई सारी झीलें हैं। एक तो है गोविंद सागर जो कि हिमाचल प्रदेश में है, और गोविंद बल्लभ पंत सागर कहाँ पर है, तो ये सोनभद्र में है। एक और गोविंद सागर है जो कि ललितपुर में, आगे देखेंगे अभी जब यूपी के बांध देखेंगे उसमें। नेक्स्ट है सबसे ऊंची झील कौन सी है इंडिया की, तो वह है चोलामू झील जो कि सिक्किम में स्थित है। यहीं से तीस्ता नदी का उद्गम होता है जो कि ब्रह्मपुत्र की सहायक है। आगे लैगून झीलें प्रमुख कौन कौन सी हैं इंडिया में, तो पुलिकट झील है जो कि आंध्र प्रदेश तमिलनाडु की सीमा पर स्थित है। अष्टमुडी लेक है जो कि केरल में है। कोलेरू है आंध्र प्रदेश में। वेम्बनाड लेक है केरल में। अगर पूछा जाए सबसे लंबी लेक कौन सी है लंबाई में, तो वो है वेम्बनाड लेक। यहीं पे नौका का जो प्रतियोगिता होती है ओणम वगैरह में, तो नौकायन यही प्रतियोगिता होती है वेम्बनाड में, जो कि केरल में है। नेक्स्ट है यहाँ पर कुछ और यहाँ पे राज्यों के हिसाब से झीलें देख लेते हैं। तो लद्दाख में कौन कौन सी झील है, तो पेंगोंग सो है, सो मोरीरी है, सोकार है। पेंगोंग सो, सो मोरीरी और शोकार, ये लद्दाख की झीलें हैं। जम्मू कश्मीर में कौन कौन सी, जितने नाग वाली, शेषनाग, अनंतनाग, बेरीनाग, नागिन, अचार, उसके बाद डल, वुलर। वुलर जो सबसे बड़ी मीठे पानी की झील, ओवरऑल सबसे बड़ी झील है इंडिया की, वुलर झील। फिर मानसबल झील है जम्मू कश्मीर में, जौनसर झील है जम्मू कश्मीर में। मानसबल याद रखिएगा, ये एक मानस नेशनल पार्क भी है, एक मानस नदी भी है, वो दोनों कहाँ पर है? तो असम में है। मानसबल झील कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर सूरज ताल है, चंद्र ताल है। सूरज चंद्र ताल कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। इसके अलावा गोविंद सागर है यहाँ पर, गोविंद बल्लभ पंत सागर उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में है, गोविंद सागर हिमाचल प्रदेश में है। खजियार झील है यहाँ पर एक, रेणुका जी डैम है, एक रेणुका झील है यहाँ पर जो कि रामसर साइड भी है। नाको झील है यहाँ पर, चमेरा झील है, महाराणा प्रताप सागर भी है यहाँ पर। एक महाराणा प्रताप डैम भी आएगा जो कि राजस्थान में होगा, वहाँ पे भी एक डैम के पास भी एक झील बन गई जिसको महाराणा प्रताप झील कहा जाता है, लेकिन ये महाराणा प्रताप सागर जो कि है हिमाचल प्रदेश में। फिर उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में सारे ताल हैं, नैनीताल, सात ताल, नौकुचिया ताल, भीम ताल, राकस ताल, देवताल, रूपकुंड। रूपकुंड कहाँ पे है काफ़ी पूछा जाता है, तो उत्तराखंड में है रूपकुंड उत्तराखंड। बाकी सात ताल, नौकुचिया ताल, भीम ताल, राकस ताल, देवताल, नैनीताल सभी उत्तराखंड में है। अब सारे ताल यहाँ पे नहीं है, याद रखिएगा। सूरज चंद्र हिमाचल प्रदेश में थे, अभी एक दो ताल और आएंगे जो यहाँ पे नहीं है लगभग, लेकिन ताल यहाँ पर है। राजस्थान की बात करें तो सांभर है यहाँ पर, पिछौला है, राजसमंद है, जयसमंद, फतेह सागर, डीडवाना लेक है यहाँ पर, लूनकसर लेक है, नक्की लेक है, ढीबर लेक है, राणा प्रताप सागर है यहाँ पर, जवाहर सागर। ये राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर दो डैम हैं और यहाँ पर झील का निर्माण भी हो गया है। और ये दोनों डैम किस पर स्थित है? तो चंबल नदी पर स्थित है। राजस्थान की चंबल नदी पर दो डैम है, एक का नाम है राणा प्रताप सागर, दूसरे का नाम है जवाहर सागर। दोनों इंपॉर्टेंट है काफ़ी एग्जाम के लिए। फिर आते हैं गुजरात में कौन कौन सी झीलें हैं? थोल है, कांकरिया है, नल सरोवर, नारायण सरोवर, ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नल सरोवर, नारायण सरोवर सरोवर थोल जो है रामसर साइड भी है, गुजरात में स्थित है। लखोटा है, गोपीचंद है, सभी गुजरात में है। आगे बात करेंगे महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र में लोनार लेक है, पवई लेक है, मुंबई में है पवई लेक, गोरेवाड़ा लेक है यहाँ पर, तो लोनार काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लोनार, पवई, गोरेवाड़ा। ये क्रेटर लेक भी है लोनार जो है, जो उल्का पिंड वगैरह गिरते हैं तो ऊपर जो लेक बन जाती है उसी को कहते हैं क्रेटर लेक। आगे बात करते हैं मध्य प्रदेश की, तो यहाँ पर भोज ताल है, सांख्य ताल है, यशवंत सागर है, राधा सागर, बेनी सागर। यशवंत, राधा, बेनी सागर कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। फिर इंदिरा सागर यहाँ पर है, इंदिरा सागर डैम भी है नर्मदा नदी पर, इंदिरा सागर डैम जो है नर्मदा नदी पर है। फिर गांधी सागर डैम कहाँ पर है? तो ये चंबल नदी पर है। दोनों मध्य प्रदेश में, इंदिरा और गांधी दोनों यहाँ पर है। और इंदिरा जो है ये नर्मदा पर है, गांधी जो है ये चंबल पर है। और चंबल पर दो बांध थे जो कि राजस्थान में स्थित है, महाराणा प्रताप और जवाहर सागर। महाराणा प्रताप और जवाहर सागर बांध दोनों चंबल पर स्थित है राजस्थान में। और ये गांधी सागर जो है ये भी चंबल पर है, ये मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट बात करेंगे छत्तीसगढ़ की तो छत्तीसगढ़ में एक झील है जिसका नाम है दलपत सागर। हरियाणा में कौन कौन सी झीलें हैं? तो बड़खल झील, बड़खल झील पूछी जाती है बहुत। सुल्तानपुर झील, सूरजकुंड, धौज, मयूर सूरजकुंड के किनारे मेला भी लगता है फरीदाबाद में। फिर कर्ण झील है, हथनी कुंड है, टिक्कर है, टोकला झील है। बड़खल, सुल्तानपुर, सूरजकुंड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हथनी कुंड, कर्ण झील, ये सब देख लीजिएगा, सभी हरियाणा में है। और फिर पंजाब की बात करें तो यहाँ पर रोपड़ है, हरिके है, कांजली, सुखना, रंजीत सागर। रोपड़, हरिके, कांजली, सुखना, ये सभी झीलें कहाँ हैं? तो पंजाब में। रंजीत सागर, रंजीत सागर का डेवलपमेंट काफ़ी करना है, काफ़ी चर्चा में रहा था रंजीत सागर, इसलिए याद रखिएगा पंजाब में है। नेक्स्ट बात करते हैं कर्नाटक की, तो पंपा सरोवर है यहाँ पर, बेलंदूर है, अगस्त्य, अयन्ना, केरे, हिरेको लेले, हेब्बल। यहाँ पे कर्नाटक की जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है पंपा और बेलंदूर। पंपा बेलंदूर कहाँ पर है? कर्नाटक में। नेक्स्ट बात करेंगे आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश में पुलिकट झील है जो कि आंध्र प्रदेश तेलंगाना की सीमा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर है पुलिकट लेक। और एक कोलेरू लेक है जो कि आंध्र प्रदेश में ही स्थित है, लेगून लेक है ये। नेक्स्ट बात करेंगे तेलंगाना की, तो यहाँ पर उस्मान सागर है, हुसैन सागर, निजाम सागर, उस्मान उस्मान और हुसैन और निजामी तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। वे पाखल झील कहाँ है? ये भी तेलंगाना में है। अगला यहाँ पर समीर पेट है, हिमायत सागर है, रमप्पा झील है, सभी तेलंगाना में है। उस्मान, हुसैन, निजाम, पाखल, समीरपेट, हिमायत, रमप्पा। नेक्स्ट बात करेंगे तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु में कौन कौन सी झीलें हैं? पुलिकट जो कि आंध्र प्रदेश तमिलनाडु की सीमा पर थी। इसके अलावा कालीवेली। अगर पूछा जाए सबसे सेकंड नंबर की जो लेगून झील है वो कौन कौन सी है, तो नंबर वन जो सबसे बड़ी है लेगून झील वो तो चिल्का झील है, लेकिन सेकंड नंबर पे पुलिकट आ जाती है लेगून झीलों में। अगले ही यहाँ पर कालीवेली जो कि तमिलनाडु में है, चेम्बरम बक्कम जो है ये तमिलनाडु में है, कोडाई कनाल ये कृत्रिम झील है मानव द्वारा निर्मित, कोडाई कनाल कहाँ पर? तमिलनाडु में। वीरनम लेक है तमिलनाडु में। स्टेनले जलाशय है, स्टेनले जलाशय जो जो है कि मानव निर्मित है, कावेरी नदी के किनारे बना है क्योंकि यहाँ पर एक डैम बना है, मेट्टूर डैम। मेट्टूर डैम कावेरी नदी पर यह तमिलनाडु में है। बाकी सभी डैम भी अभी देखेंगे। फिर है केरल में कौन कौन सी झीलें हैं? पेरियार झील है, पेरियार एक नदी भी है, पेरियार झील भी है। फिर वेम्बनाद यहाँ पर लेक है, वेम्बनाद लेक केरल में है। पुन्मदा लेक है यहाँ पर, सस्तम कोट्टा है, वेल्लम यानी है, अकुलम है, ये सभी जो है केरल में स्थित है। वेम्बनाद लेक के पास ही एक द्वीप है जिसका नाम है वेलिंगटन द्वीप। इसी द्वीप के अंदर ही, मतलब इस झील के अंदर ही एक द्वीप है बन गया है छोटा सा, जैसे माजुली द्वीप है ब्रह्मपुत्र नदी पर असम में, उसी तरह से ये वेलिंगटन द्वीप है। और यहाँ तक जाने के लिए एक छोटा सा मार्ग है। पहले इसका नाम था N H forty seven A, लेकिन अब इसका नाम, नया नाम सभी एन एच का चेंज कर दिया गया है, तो इसका अब नाम हो गया है N H nine sixty six B. N H nine sixty six B जो है सबसे छोटा है, जो कि वेलिंगटन द्वीप के लिए मार्ग है केरल में। आगे बात करेंगे उड़ीसा की, तो यहाँ पर चिल्का लेक है, अंशुपा लेक है। चिल्का तो याद रहती है, अंशुपा भी याद रखिएगा, उड़ीसा में स्थित है।
नेक्स्ट जो लेक है वो है पश्चिम बंगाल की रविंद्र सरोवर, रविंद्र सरोवर जो कि पश्चिम बंगाल में, इसके अलावा मिरिक भी है, मिरिक पश्चिम बंगाल में। एक मिकिर है रेंजेस, मिकिर रेंजेस कहाँ पर है तो हमने देखा था जो कि अरुणाचल प्रदेश के पास थी। फिर सिक्किम की बात करें तो चोलामू लेक है सिक्किम में, जहाँ से तीस्ता निकलती है। फिर गुरु डोंगमार है, गुरु डोंगमार और चोलामू काफ़ी पूछी जाती है, दोनों कहाँ पर है, दोनों सिक्किम में है। फिर आगे त्रिपुरा की बात करें तो त्रिपुरा की जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है रुद्र सागर, त्रिपुरा की रुद्र सागर है और एक चंद्र सागर भी है। त्रिपुरा की रुद्र सागर बहुत पूछी जाती है। मिजोरम की बात करें तो मिजोरम में है पाला झील, मिजोरम में पाला झील। मेघालय में एक झील है उमियम झील। ये सभी दक्षिण जो नॉर्थ ईस्ट वाली हैं ये इंपॉर्टेंट है ज़्यादा। मेघालय में है उमियम लेक। फिर मणिपुर में है लोकटक लेक, जिस पर तैरता हुआ नेशनल पार्क, एक बार एकमात्र जो नेशनल पार्क है तैरता हुआ, यही लोकटक झील पर है मणिपुर में। यहाँ पर एक हिरन पाया जाता है जिसका नाम है संगाई हिरन। पूछा जाता है संगाई हिरन कहाँ पाए जाते हैं या फिर लोकटक लेक में आसपास कौन से हिरन पाए जाते हैं, संगाई हिरन। अगला जो है असम की बात करें तो यहाँ पर चपनाला लेक है और यहाँ पे लेक को बील कहा जाता है। तो यहाँ पे कई सारे बील जब भी आए तो असम के की झील है वो। दीपोर बील है, हफलोंग है, चंडूबी है, सोन बील है, ये सभी असम में है। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है चपनाला। नेक्स्ट बात करेंगे अरुणाचल प्रदेश की, तो यहाँ पर गंगा झील है, नगुला झील है, माधुरी लेक है, यहाँ पर लेक ऑफ नो रिटर्न है, लेक ऑफ नो रिटर्न काफ़ी पूछी जाती है, अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अब जलप्रपात देख लीजिए, जितने भी जलप्रपात जिस नदी पर हैं जहाँ स्थित हैं, तो जोग या फिर गरसोपा या फिर इसी का नाम है महात्मा गांधी जलप्रपात, जो कि सबसे बड़ा जलप्रपात है इंडिया का, शरावती नदी पर स्थित है कर्नाटक में। अब कई जगह पे अलग अलग जलप्रपात की ऊंचाई दी दी रहती है, तो कहीं पे कुंचिकल को माना जाता है, कभी किसी को माना जाता है, लेकिन जो मेन है यहाँ पर जो ज़्यादा जगह पर मिलता है वो जोग ही है अभी भी। नेक्स्ट बात करते हैं शिव समुद्रम की, तो शिव समुद्रम जो है कावेरी नदी पर स्थित है कर्नाटक में। गोगा गोगक जलप्रपात जो है गोगक नदी पर स्थित है कर्नाटक में, घाट प्रवाह की सहायक है गोगक नदी। फिर है यहाँ पर येन्ना रिवर, येन्ना कहाँ पर, येन्ना जलप्रपात ये नर्मदा नदी पर स्थित है महाबलेश्वर मध्य प्रदेश में। येन्ना जलप्रपात कहाँ पर, किस नदी पर है, तो नर्मदा नदी पर है येन्ना, काफ़ी पूछा जाता है। पायकारा जो है ये पायकारा नदी पर है, पायकारा जो है ये पायकारा नदी पर नीलगिरी में तमिलनाडु में। सभी नदियों के नाम नहीं पूछे जाते, जैसे पायकारा के बारे में बस इतना पूछा जा सकता है कि वाटरफॉल कहाँ स्थित है, तो ये तमिलनाडु में स्थित है नीलगिरी रेंजेस पे। फिर आता है धुआंधार या फिर कपिल धारा, ये नर्मदा नदी पर स्थित है जबलपुर मध्य प्रदेश में। चूलिया जलप्रपात काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैचिंग में पूछा जा चुका है, तो चंबल नदी पर स्थित है राजस्थान में। चूलिया, पुनासा और मधार तीनों चंबल पर स्थित हैं। चूलिया और पुनासा ये राजस्थान में दोनों, चूलिया और पुनासा, और मधार जो है ये मध्य प्रदेश में, लेकिन चंबल पर ही है। चंबल मध्य प्रदेश से निकलती है, जाना पावा पहाड़ी से महू के पास से राजस्थान में भी जाती है, उत्तर प्रदेश में भी आती है। तो मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश तीनों की नदी है चंबल। चूलिया, पुनासा और मधार तीनों चंबल पर स्थित है। मधार इसमें यूपी मध्य प्रदेश में, बाकी दोनों राजस्थान में।
चित्रकूट की बात करें तो चित्रकूट जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? छत्तीसगढ़ में इंद्रावती नदी पर। बहुत पूछा जाता है चित्रकूट कहाँ पर है, इंद्रावती नदी पर छत्तीसगढ़ में। और इसको चित्रकूट को भारत का नियाग्रा भी कहा जाता है। भारत का नियाग्रा किसको कहते हैं? चित्रकूट जलप्रपात को। फिर दूध सागर जलप्रपात मांडवी नदी पर स्थित है गोवा में, दूध सागर गोवा में स्थित है। फिर हुंडुरू जलप्रपात ये स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है झारखंड में, हुंडुरू स्वर्ण रेखा नदी पर झारखंड में। फिर बरेही, बेरीपानी, खड़ाधार ये सभी उड़ीसा के जलप्रपात हैं। फिर लिंग सियांग विसप ये मेघालय के जलप्रपात है। सोचीपारा इंपॉर्टेंट है, सोचीपारा केरल में है, बरकाना कर्नाटक में है। जो शुरू वाले हमने पढ़े थे वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट नेक्स्ट है यहाँ पर घाटियों के बारे में। तो लद्दाख में कौन कौन सी घाटी है? तो मुरखा घाटी या फिर मरखा या मूर्खा दोनों कहा जाता है इसको। फिर नुब्रा घाटी है, सुरु घाटी, इस नाम की नदियाँ भी हैं नुब्रा, सुरु और इस तरह की घाटी भी है, तीनों यहाँ पर लद्दाख में है। जम्मू कश्मीर की बात करें, यहाँ कश्मीर घाटी और बेताब घाटी, कश्मीर घाटी और बेताब घाटी दोनों कहाँ हैं? जम्मू कश्मीर में। कश्मीर तो याद रहती, बेताब याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में कई सारी घाटियाँ हैं, सभी यहाँ पर देखनी है। तो पार्वती है, किन्नौर है, पार्वती घाटी हो गई, किन्नौर घाटी, पांगी, कुल्लू घाटी। कुल्लू घाटी के बारे में पूछा जाता है किन रेंजेस के बीच में, तो धौलाधार और पीर पंजाल के बीच में कुल्लू घाटी। फिर आती है सांगला घाटी, सांगला घाटी का एक और नाम है बसपा घाटी। तो किस घाटी को सांगला बसपा घाटी कहते हैं? सांगला को। अगला है यहाँ पर कांगड़ी घाटी। कांगड़ी कहाँ है? तो इसी हिमाचल प्रदेश में स्थित है और इसी में जो है धर्मशाला, धर्मशाला जो प्रसिद्ध एक शहर है हिमाचल प्रदेश का, वो कांगड़ा घाटी के अंतर्गत आता है। फिर चंबा घाटी भी यही है और यहीं पर जो पर्वतीय स्थल हैं जहाँ पे घूमने लोग जाते हैं, डलहौजी और खज्जियार, ये हिमाचल प्रदेश में ही स्थित है चंबा घाटी में। फिर लाहुल घाटी आती है, चंद्र और भागा नदियाँ यहाँ पर बहती हैं लाहुल घाटी में। मालना घाटी हिमाचल प्रदेश में ही है, छोटा यूनान कहा जाता है मालना घाटी को। फिर स्पीति घाटी आती है, स्पीति घाटी के बारे में पूछा जाता है कि यहाँ पर कौन सा मठ स्थित है, तो ताबो मठ प्रसिद्ध है, ताबो मठ स्पीति घाटी में स्थित है हिमाचल प्रदेश में। आगे बात करेंगे उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड में सोर घाटी, नेलांग घाटी बहुत पूछी जाती है। नेलांग घाटी कहाँ पर है? उत्तराखंड में, और यहीं पर गंगोत्री नेशनल पार्क भी स्थित है इसी घाटी के अंतर्गत। फिर दून घाटी आती है जो कि शिवालिक और लघु हिमालय के बीच में है, शिवालिक और लघु हिमालय के बीच में उत्तराखंड में दून घाटी आती है। फिर जोहार घाटी या फिर मिलाम घाटी एक ही चीज़ है, तो दोनों ये कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में। फूलों की घाटी उत्तराखंड में, धर्मा घाटी भी उत्तराखंड में है। सिक्किम में है युथांग घाटी, युथांग घाटी सिक्किम में, और यहाँ पर एक झाड़ियाँ पाई जाती हैं जिसे कहते हैं रोडोडेंड्रॉन की झाड़ियाँ। रोडोडेंड्रॉन की झाड़ियाँ कहाँ पर हैं? तो सिक्किम में स्थित हैं युथांग घाटी में। अगली जो यहाँ पर घाटी आती है वो है नागालैंड की घाटी, जो कि जुकू घाटी, जुकू रेंजेस के ये पूर्व में स्थित है जुकू घाटी, नागालैंड में जुकू घाटी। पश्चिम बंगाल में दार्जिलिंग वाले एरिया में एक घाटी है जिसका नाम है नेवरा घाटी। नेवरा वैली बहुत पूछी जाती है, नेवरा वैली पश्चिम बंगाल में है। और अभी हमने देखा था नेलांग वैली, नेलांग वैली कहाँ पर थी? तो उत्तराखंड में थी। नेक्स्ट बात करेंगे आंध्र प्रदेश में कौन सी घाटी है, तो यह है अराकू घाटी, आंध्र प्रदेश में विशाखापत्तनम वाले एरिया में। तमिलनाडु में है कंबम घाटी, तमिलनाडु कंबम घाटी। केरल में है साइलेंट वैली या फिर शांत घाटी, केरल में शांत घाटी। फूलों की घाटी कहाँ थी? तो उत्तराखंड में थी।
नेक्स्ट बात करेंगे मिट्टियों के बारे में, बहुत सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। तो मिट्टी के कण, उसका जो है कणों का व्यास पूछा जाता है कि इसका कितना होता है। बेसिकली यहाँ पे छः पार्ट में इसको डिवाइड किया गया है। तो जो सबसे छोटे छोटे जिसके पार्ट होते हैं वो है चिकनी मिट्टी। इनका ये जो नंबर लिखे हुए हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछे जा चुके हैं इसलिए लिखे हैं यहाँ पर। चिकनी मिट्टी में जो उसके कण का व्यास होता है वो zero point zero zero two M M से कम होता है, मतलब बहुत छोटे छोटे कण होते हैं। गाद की बात करें तो इससे थोड़ा ज़्यादा zero point zero zero two से लेकर zero point zero two zero तक गाद आती है। तो इसका थोड़ा क्रम क्रम याद रखिएगा, सबसे छोटा चिकनी, उसके बाद फिर गाद, फिर आती है बारीक बालू zero point zero two zero से zero point two M M, फिर मोटी बालू आती है ज़ीरो पॉइंट टू से टू एम एम मोटी बालू, बारीक बजरी दो से पाँच एम एम और बजरी जो है पाँच एम एम से अधिक। तो सब इसमें याद रखना है। मोटी बालू कितनी, ज़ीरो पॉइंट टू से टू। नेक्स्ट बात करेंगे जलोढ़ मिट्टी में क्या होता है। तो भारत के सबसे ज़्यादा एरिया में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। टोटल जितना भी स्थल भाग है उसका 44% में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, जहाँ पे अच्छी पैदावार होती है। तो यहाँ पे किस चीज़ की प्रचुरता पाई जाती है जलोढ़ मिट्टी में, तो पोटास और चूना ज़्यादा होता है। पोटास और चूना तो ज़्यादा होता है, प्रचुरता में रहता है, लेकिन अभाव किसका किसका होता है, तो एन पी एन पी का इसमें अभाव रहता है और जीवांश का यानी ह्यूमस का इसमें अभाव रहता है। तो नाइट्रोजन और फास्फोरस का और जीवांश का अभाव रहेगा जलोढ़ मिट्टी में, पोटास चूना की अधिकता। लाल मिट्टी की बात करें तो सेकंड नंबर पे आती है पूरे इंडिया में, तो 18.6% भाग पर आती है, सबसे ज़्यादा पे जलोढ़, उसके बाद लाल मिट्टी। प्रचुरता इसमें किसकी होती है, तो लोहे की। मेन जो इसका पार्ट होता है लाल मिट्टी का वो लोहा ही होता है, इसी कारण ये लाल रंग की दिखाई देती है। अभाव किसका होता है, तो वही नाइट्रोजन फास्फोरस जीवांश का। नेक्स्ट बात करेंगे काली मिट्टी की। तो काली मिट्टी कितने भाग में पाई जाती है, तीसरे नंबर पर 16.6% लगभग भाग पर पाई जाती है। परसेंटेज चाहे याद रहे इसका चाहे नहीं, फिर भी लेकिन क्रम याद रहना चाहिए, पहले जलोढ़, फिर लाल मिट्टी, फिर काली मिट्टी। प्रचुरता किसकी होती है, तो पोटास की, चूना की, मैग्नीशियम, पोटेशियम। अभाव किसका होता है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, जीवांश का। लेटेराइट मिट्टी ये सबसे कम उपजाऊ वाली मिट्टी होती है और इसमें जो है केवल चाय, कॉफ़ी, रबर वगैरह उगता है। और 3.7% इसकी जो टोटल जितना भी इंडिया का भाग है उसमें इस मिट्टी का परसेंटेज 3.7 है। प्रचुरता इसमें किसकी रहती है, तो लोहा और एल्यूमिनियम की इसमें प्रचुरता रहती है। ज़्यादा वर्षा वाले एरिया में होती है, 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा जहाँ पे वर्षा होती है वहाँ पे लेटेराइट मिट्टी होती है। और इसके अलावा यहाँ पे अभाव किसका होता है, अभाव नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और चूने का, प्रचुरता लोहा एल्यूमिनियम की। नेक्स्ट बात करेंगे मरुस्थलीय मिट्टी, यहाँ पर जो प्रचुरता पाई जाती है लवण और फास्फोरस की। अभाव किसका होता है, जीवांश और नाइट्रोजन का। पर्वतीय मिट्टी मिट्टी जो होती है यहाँ पर प्रचुरता किसकी होती है, जीवांश की होती है। जीवांश ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं पर्वतीय मिट्टी में, क्योंकि पेड़ पौधे जीव जंतु सब मरते रहते हैं, गिरते रहते हैं, तो इसलिए जीवांश ज़्यादा होता है ह्यूमस। अभाव किसका होता है, पोटास, फास्फोरस, चूने का।
नेक्स्ट यहाँ पे बांगर खादर वगैरह पूछ लिया जाता है। तो मान लीजिए कि ये शिवालिक रेंजेज हैं जो हिमालय का सबसे लास्ट वाला पार्ट है। उसके बाद में जो यहाँ पे कंकड़ पत्थर पड़े हुए हैं, तो जो नदियाँ होती हैं वो जब शिवालिक रेंजेस से निकलती हैं नीचे मैदानों में प्रवेश करने के लिए, तो पहले इन कंकड़ पत्थरों में जाती हैं और विलीन हो जाती हैं। तो ये कंकड़ पत्थर वाला एरिया क्या कहलाता है, तो इसको भाबर कहते हैं। पूछ लिया जाता है कि भाबर कौन सा एरिया है, तो कंकड़ पत्थर वाला, जहाँ पे नदियाँ विलीन हो जाती हैं, पत्थरों के नीचे घुस जाती हैं, रंध्र पाए जाते हैं, तो वहाँ पर घुस जाती हैं और दिखती नहीं है। फिर जो है कहाँ पे प्रकट होती हैं वापस से ये नदियाँ पत्थरों से वापस निकलकर तराई वाले एरिया में। तो तराई वाला एरिया जो दलदली एरिया होता है थोड़ा, तो तराई वाले एरिया में नदियाँ दिखने लगती हैं। अब बांगर और खादर क्या चीज़ें होती हैं, तो दोनों जलोढ़ मिट्टी के पार्ट हैं। तो एलुवियल सॉइल जिसको कहा जाता है, जलोढ़ मिट्टी के ही पार्ट हैं बांगर और खादर। बांगर जो होती है पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है, जहाँ पे पहले तो बाढ़ आती थी लेकिन अब नहीं आती। ये उपजाऊ होती है लेकिन खादर से ज़्यादा उपजाऊ नहीं होती। खादर वो मिट्टी होती है जो नई जलोढ़ होती है और यहाँ पे हमेशा बाढ़ आती है और अत्यधिक जलवायु जो अत्यधिक उपजाऊ जो मिट्टी होती है वही होती है खादर। खादर ज़्यादा उपजाऊ होती है, बांगर कम, लेकिन दोनों उपजाऊ होती हैं। बांगर में पहले बाढ़ आती थी, खादर में अभी भी आती है, अभी भी ये खाती है, मतलब खादर मतलब खाती रहती है। नेक्स्ट बात करेंगे प्रमुख परियोजनाएं कौन कौन सी हैं, तो सरदार सरोवर परियोजना गुजरात में स्थित है नर्मदा नदी पर। काकरापार गुजरात में तापी नदी पर। मैचिंग में आती हैं सभी चीज़ें, या निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, इस तरह से आता है। पनाम जो है ये परियोजना कहाँ पर है, गुजरात में पनाम नदी पर। सभी नदियाँ इंपॉर्टेंट नहीं है, बस थोड़ा सा देख लीजिए। करजन जो है ये गुजरात नदियाँ गुजरात में स्थित है करजन नदी पर। उकाई इंपॉर्टेंट है, उकाई जो है तापी नदी पर गुजरात में। कल्पसर भी इंपॉर्टेंट है, कल्पसर गुजरात में खंबात की खाड़ी में है। कल्पसर जो है ये गुजरात की परियोजना है खंबात की खाड़ी की। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो थी गुजरात की, उसमें काकरापार है, उकाई है, कल्पसर है। नेक्स्ट है अब जम्मू कश्मीर की देखिए रतले है, जम्मू कश्मीर का रतले ये चिनाब नदी पर स्थित है रतले, यहाँ पे नदियाँ भी इंपॉर्टेंट है। सलाल, दुलहस्ती, बगलिहार तीनों चिनाब नदी पर स्थित है, या चिनाब या चिनाब कुछ भी कहा जाता है। सलाल, दुलहस्ती, बगलिहार तीनों चिनाब नदी पर जम्मू कश्मीर में स्थित है। फिर उरी और तुलबुल, उरी और तुलबुल दोनों जम्मू कश्मीर में है झेलम नदी पर। उरी, तुलबुल झेलम नदी पर है। सलाम दुल सलाल, दुलहस्ती, बगलिहार जो है चिनाब नदी पर है। आगे बात करेंगे चेरुथानी जो परियोजना है ये केरल में स्थित है, पेरियार नदी पर चेरुथानी। मलमपुझा केरल में स्थित है मलमपुझा नदी पर। सबरीगिरी केरल में स्थित है पंबा नदी पर, सबरीगिरी पंबा नदी पर स्थित है। इडुक्की या फिर इसी को पेरियार परियोजना भी कहते हैं, पेरियार नदी पर स्थित है केरल में, केरल में है इडुक्की परियोजना, इडुक्की डैम भी है। नेक्स्ट बात करेंगे पेरम्बईकुलम, ये केरल में स्थित है, केरल और तमिलनाडु की सीमा पर है पेरम्बईकुलम। पेरम्बीकुलम ये नदी पर स्थित है, ये नदी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस पेरम्बीकुलम कहाँ पर है, दक्षिण भारत में केरल तमिलनाडु के बीच में। नेक्स्ट है कुंडा, यहाँ पर कुंडा परियोजना तमिलनाडु पर में स्थित है, जहाँ पर नदी का नाम ना लिखा रहे समझ लीजिए यही नदी है, कुंडा नदी। फिर है मेट्टूर बांध, मेट्टूर डैम कहाँ पर है? तो ये मेट्टूर परियोजना है तमिलनाडु में, कावेरी नदी पर स्थित है। पायका, पायकारा जो है ये कुंडा नदी पर है तमिलनाडु में। गिरना जो है महाराष्ट्र में गिरना नदी पर, पूर्णा महाराष्ट्र में पूर्णा नदी पर, कोयना महाराष्ट्र में कोयना नदी पर। तो गिरना, पूर्णा और कोयना जो दोनों है, तीनों है महाराष्ट्र में। अगला यहाँ पर भीमा वन और भीमा टू, ये महाराष्ट्र में स्थित है पवाना नदी पर। जायकवाड़ी परियोजना काफ़ी इंपॉर्टेंट है महाराष्ट्र में गोदावरी नदी पर। जायकवाड़ी कई बार पूछी जा चुकी है, गोदावरी पर स्थित है महाराष्ट्र में। फिर है कुकांडी महाराष्ट्र में स्थित है। अगला यहाँ पर पोंग, पोंग डैम जो है हिमाचल प्रदेश में स्थित है ब्यास नदी पर। कोल डैम हिमाचल में है सतलज नदी पर। फिर है नाथपा झाकरी, नाथपा झाकरी सतलज नदी पर हिमाचल प्रदेश में इंपॉर्टेंट है नाथपा झाकरी हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी पर। फिर सुईल परियोजना ये हिमाचल प्रदेश में सुईल नदी पर। अलमट्टी परियोजना जो है कृष्णा नदी पर स्थित है कर्नाटक में अलमट्टी। अभी देखा था हमने मेट्टूर, मेट्टूर तमिलनाडु में है, अलमट्टी कर्नाटक में है। मालप्रभा घाटप्रभा कर्नाटक में इसी नदियों पर। भद्रा की बात करें, भद्रा नदी पर है, कर्नाटक में स्थित है। कालिंदी जो है कर्नाटक में स्थित है कालिंदी नदी पर। फरक्का जो है पश्चिम बंगाल में स्थित है हुगली नदी पर फरक्का डैम। फिर मयूराक्षी परियोजना जो है पश्चिम बंगाल और झारखंड की संयुक्त परियोजना है मयूराक्षी, मयूराक्षी नदी पर स्थित है। कंसावती ये पश्चिम बंगाल में स्थित है कंसावती नदी पर। दामोदर की बात करें तो पश्चिम बंगाल की परियोजना है दामोदर नदी घाटी परियोजना। फिर दुर्गापुर परियोजना जो है पश्चिम बंगाल की परियोजना है दामोदर नदी पर। दुर्गापुर परियोजना जो है दामोदर नदी पर स्थित है पश्चिम बंगाल में। फिर तिलैया मैथान और बेल पहाड़ी, तिलैया मैथान बेल पहाड़ी तीनों झारखंड में है बराकर नदी पर। ये इंपॉर्टेंट है, तिलैया मैथान बेल का पहाड़ी जो है बराकर नदी पर स्थित है झारखंड में। बराकर किसी सहायक नदी है दामोदर की। आगे बात करेंगे पंचेत हिल, ये झारखंड में स्थित है दामोदर नदी पर। पंचेत हिल दामोदर पर स्थित है और तिलैया मैथान जो है ये बराकर पर स्थित है झारखंड में ही। आगे बात करेंगे नागार्जुन सागर किस पर स्थित है, नागार्जुन डैम तो तेलंगाना में स्थित है, आंध्र प्रदेश तेलंगाना दो दोनों में स्थित है, दोनों की सीमा पर है नागार्जुन और कृष्णा नदी पर है ये। पोचमपाद ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की सीमा पर है, पोचमपाद गोदावरी नदी पर स्थित है। मचकुंड ये आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में स्थित है मचकुंड, और मचकुंड नदी पर स्थित है ये। आंध्र प्रदेश उड़ीसा की संयुक्त परियोजना है। पंपा आंध्र प्रदेश में पंपा नदी पर, श्रीशैलम आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी पर। फिर रामगुंडम तेलंगाना में स्थित है गोदावरी नदी पर, रामगुंडम इंपॉर्टेंट है, तेलंगाना में है गोदावरी नदी पर। फिर रंजीत सागर या थीन, थीन बांध और रंजीत सागर दोनों पंजाब के हैं रावी नदी पर, थीन परियोजना और रंजीत सागर परियोजना रावी नदी पंजाब। आगे है भाखड़ा नांगल परियोजना, ये पंजाब राजस्थान हरियाणा हिमाचल सबकी संयुक्त परियोजना है, सतलज नदी पर स्थित है और जो प्रमुख डैम इसमें जो मेन डैम बना है वो हिमाचल में बना है। आगे बात करेंगे हसदा, हसदो बांगो, ये छत्तीसगढ़ में स्थित है हसदो नदी पर, हंसदो इसका नाम है, हंसदो नदी। तिपाई मुख की बात करें तो तिपाई मुख इंपॉर्टेंट है ये काफ़ी। तिपाई मुख मणिपुर में है बराक नदी पर, तिपाई मुख बराक नदी पर है। फिर कल्पोंग परियोजना कहाँ चलती है तो अंडमान में चलती है कल्पोंग नदी पर, कल्पोंग परियोजना कल्पोंग नदी पर अंडमान निकोबार में। फिर उत्तर प्रदेश की बात करें तो इसमें बहुत सारे पूछे जाते हैं।
पहला यहाँ पर गोविंद बल्लभ पंत सागर, ये सोनभद्र में स्थित है, रिहंद नदी पर स्थित है सोनभद्र में। ओबरा बांध ये भी सोन नदी पर, रिहंद नदी पर स्थित है सोनभद्र में। ओबरा और गोविंद बल्लभ पंत सागर दोनों सोनभद्र में स्थित है रिहंद नदी पर। इसी पर ये बांध है और ये सागर भी यहीं पर है, झील भी। राजघाट बांध कहाँ पर स्थित है? तो ललितपुर में स्थित है राजघाट। माता टीला झांसी में स्थित है और परीक्षा बांध झांसी में स्थित है, सुकमा डुकमा भी झांसी में है। तो ये चारों कहाँ पर है? राजघाट, माता टीला, परीक्षा बांध और सुकमा डुकमा, तीनों चारों जो हैं बेतवा नदी पर स्थित हैं। इसमें केवल राजघाट ललितपुर में, बाकी माता टीला, परीक्षा और सुकमा डुकमा झांसी में स्थित हैं। और चारों कहाँ पर हैं? चारों बेतवा नदी पर। फिर गोविंद सागर की बात करें तो गोविंद सागर एक, कई सारे गोविंद सागर हो गए। ये वाला गोविंद सागर ललितपुर में स्थित है सहजाद नदी पर, ये दूसरा गोविंद सागर है। सहजाम बांध कहाँ पर है? ललितपुर में सहजाम नदी पर। रोहिणी बांध कहाँ है? ललितपुर में रोहिणी नदी पर। जमनी बांध है ललितपुर में जमनी नदी पर। मौदाहा जो है इंपॉर्टेंट है, बिरमा नदी पर स्थित है हमीरपुर में, मौदाहा हमीरपुर। काठी बांध जो है बिजनौर में स्थित है रामगंगा पर। और कालागढ़ बांध ये उत्तराखंड में स्थित है, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है क्योंकि जब भी खोला जाता है उत्तराखंड में, यूपी में बाढ़ आ जाती है, तो रामगंगा नदी पर ही स्थित है, बगल में ही अपने। कालागढ़ और काठी किस नदी पर है? तो दोनों रामगंगा पर है, काफ़ी चर्चा में रहते हैं हमेशा। इसमें से काठी ही बिजनौर में है और बाकी कालागढ़ जो है उत्तराखंड में स्थित है। अहरौरा बांध ये गराई नदी पर स्थित है, इंपॉर्टेंट है। अहरौरा बांध मिर्जापुर में गराई नदी पर स्थित है। फिर मेजा बांध, मेजा बांध भी मिर्जापुर में स्थित है। अहरौरा और मेजा दोनों मिर्जापुर में हो गए। अहरौरा हो गए गराई पर, मेजा हो गया बेलन पर। चंद्रप्रभा चंदौली में स्थित है चंद्रप्रभा नदी पर। फिर अर्जुन बांध जो है महोबा में स्थित है अर्जुन नदी पर। आगे अब कुछ अंतर्राष्ट्रीय परियोजनाएं हैं, देख लेते हैं इसको भी। तो अंतर्राष्ट्रीय परियोजना में भारत और नेपाल की कौन कौन सी संयुक्त परियोजना है? पंचेश्वर परियोजना जो कि महाकाली नदी पर स्थित है, टनकपुर परियोजना महाकाली पर है, कोसी परियोजना कोसी नदी पर और शारदा परियोजना काली नदी पर है। चारों जो हैं भारत नेपाल की संयुक्त परियोजनाएं हैं। भारत भूटान की कौन कौन सी है पूछी जाती है। संकोश परियोजना संकोश नदी पर, चूखा परियोजना वांगचू नदी पर, ताला परियोजना वांगचू नदी पर। एक मांगदेछू भी परियोजना है जो भारत की मदद से भूटान में डेवलप की जा रही है। नेक्स्ट यहाँ पे भौगोलिक क्षेत्र की बात करें तो भारत का टोटल क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है और पूरे विश्व में सातवां है। पहले नंबर पे रसिया आता है, सेकंड पे कनाडा, फिर यूएसए, चाइना, फिर ब्राज़ील, फिर ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पे यूएसए लिखा है इसलिए ये तीसरे नंबर पे आएगा। अगर सिर्फ अमेरिका लिखा होगा, कई बार आपको कन्फ्यूजन होगा, सिर्फ अगर अमेरिका लिखा रहे तब वो चौथे नंबर पे आएगा, चीन उससे बड़ा होगा। लेकिन अगर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका रहेगा तब वो तीसरे नंबर पे आ जाता है, क्योंकि सारी टेरिटरी यूएसए में काउंट हो जाती हैं, अमेरिका में नहीं काउंट होती। तो सातवें नंबर पे हमारा इंडिया, किसी भी तरह से देखा जाए इंडिया सातवें नंबर पे ही आएगा। आगे बात करेंगे इसकी स्थिति कौन सी है, तो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। पूरी पृथ्वी है, ये विषुवत रेखा ये जीरो डिग्री है और ये है देशांतर रेखा जीरो डिग्री, इंडिया यहाँ पर स्थित है। मतलब उत्तर पूर्वी, इस वाले गोलार्ध में उत्तरी गोलार्ध में, इधर वाले में पूरब में है, तो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। स्थिति इसकी क्या है, तो यहाँ पे अगर अक्षांश की बात की जाए तो अक्षांश से एट डिग्री फोर मिनट जो ये उत्तरी अक्षांश, ये भी उत्तरी अक्षांश है, ये भी उत्तरी अक्षांश है, क्योंकि दोनों जो है वो विषुवत रेखा के ऊपर है। विषुवत रेखा के ऊपर रहेगा तो उत्तरी अक्षांश ही कहा जाएगा। तो एट डिग्री फोर मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तक स्थित है। और इधर की बात करें देशांतर की तो अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से सत्तानबे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक स्थित है। सबसे उत्तरी पॉइंट कौन सा है? तो इंदिरा कॉल जो कि लद्दाख में स्थित है। सबसे दक्षिणी, अगर मेन जो यहाँ पे मेन भूमि की बात करें, ये वाली तक बात करें, यहाँ पे देखिए यहाँ तक बात करें तो ये कन्याकुमारी है लास्ट में। लेकिन अगर पूरा ओवरऑल ले लिया जाए, द्वीपों को भी मिला लिया जाए तो निकोबार वाला जो है ग्रेट निकोबार में स्थित है इंदिरा पॉइंट। सबसे लास्ट में ये आ जाएगा दक्षिण में, सबसे दक्षिण में इंदिरा पॉइंट, सबसे उत्तर में इंदिरा कॉल। उसके बाद सबसे पश्चिम में कौन सा आएगा? गुहार मोती गुजरात का। सबसे पूरब में क्या आएगा? तो किबीथू अरुणाचल प्रदेश में। आगे बात करेंगे कर्क रेखा पे आठ राज्य स्थित हैं, कौन कौन से? यह है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, फिर झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। कौन कौन से राज्य हो गए जो कि कर्क रेखा पर स्थित है? पहले गुजरात, फिर राजस्थान, मध्य प्रदेश, फिर उसके बाद छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। ये आठ राज्य जो हैं ये कर्क रेखा पर स्थित है। फिर मानक समय रेखा की बात करें तो पांच राज्यों से होकर गुजरती है ये रेखा। मानक समय रेखा हमारी बयासी डिग्री तीस मिनट है। बयासी डिग्री तीस मिनट जो देशांतर है उसको कहते हैं हमारी मानक समय रेखा। तो ये कौन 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 से राज्यों से होकर गुजरती है? पांच राज्यों में पहला उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश, उसके बाद यहाँ पर मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, फिर उड़ीसा, फिर आंध्र प्रदेश। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद और मिर्जापुर से होकर जी जा, जाती है और इलाहाबाद में भी नैनी के पास से होकर ही गुजरती, नैनी ही अक्सर ऑप्शन में लिखा रहता है। फिर मध्य प्रदेश में जाती है, फिर छत्तीसगढ़ में जाती है। वैसे बहुत स्थानों पर ही जाती होगी, मतलब जो भी स्थान इसके रास्ते में आ रहे हैं सब समझ लीजिए देशांतर पर ही स्थित है, लेकिन जो मेन पॉइंट है यही पूछा जाता है, इलाहाबाद वाला पूछ लिया जाता है यूपी के एग्जाम में। फिर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट बात करेंगे उत्तर से, भारत की जो उत्तर से दक्षिण लंबाई वो कितनी है? तो तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। और भारत की पूर्व से पश्चिम लंबाई कितनी है ऐसे ऐसे, तो ये है दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। दोनों का अंतर कितना आता है? तो बहुत कम आता है, दो सौ इक्यासी किलोमीटर दोनों का अंतर है। उत्तर से दक्षिण वाला याद रखिएगा तीन सौ, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। उत्तर से दक्षिण वाला यहाँ याद रखिएगा तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर, तीन हज़ार दो सौ चौदह। भारत की स्थलीय सीमा कितनी है? तो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। ये ओवरऑल सीमा है जो हमारी, हम अलग अलग देशों से साझा करते हैं, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। और जलीय सीमा कितनी है? तो सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर, सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर हमारी जलीय सीमा है। और जिसमें से पाँच हज़ार चार सौ कुछ जो है, पाँच हज़ार चार सौ समथिंग है, जो कि मुख्य भूमि पर इसकी सीमा, जो मुख्य भूमि है इसकी। बाकी द्वीपों वगैरह को मिला लें तब ये सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर हो जाती है।
तो सबसे लंबी हमारी जो रेखा है, सीमा वाली रेखा, वो किसके साथ हम साझा करते हैं? बांग्लादेश से चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। अब पूछा जाता है कि बांग्लादेश से हमारे कौन कौन से राज्य जुड़े हुए हैं। तो पहला यहाँ पर राज्य जो सीमा साझा करता है वो है पश्चिम बंगाल। ये ग्रीन वाला एरिया जो है, ये पूरा इधर ग्रीन वाला जो एरिया ये पश्चिम बंगाल हो गया, वेस्ट बंगाल, जो कि बांग्लादेश से सीमा साझा करता है। फिर मेघालय हो गया, फिर इधर असम हो गया, असम हो गया, इधर असम भी है, दो तरफ से जुड़ा हुआ है असम। उसके बाद त्रिपुरा हो गया, मिजोरम। तो पांच राज्य हो गए, कौन कौन से? पहला तो हो गया पश्चिम बंगाल, फिर असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, जो कि बांग्लादेश से सीमा साझा करते हैं। पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। फिर चीन से हमारी कितनी सीमा है? सेकंड नंबर पे बांग्लादेश के बाद जो सीमा है वो तीन हज़ार आठ सौ अट्ठासी किलोमीटर चीन के साथ लगती है। इससे चीन से कौन कौन सीमा साझा करता है? लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। मैप में देख लेते हैं तो पहले लद्दाख जो है चीन से सीमा साझा करता है, फिर हिमाचल प्रदेश थोड़ी दूर में, फिर ये उत्तराखंड, इधर सिक्किम साझा करता है और इधर अरुणाचल प्रदेश। तो पांच राज्य चीन से भी सीमा साझा करते हैं। अब पाकिस्तान की बारी आती है चीन के बाद, तो तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर, तीन हज़ार तेईस सौ तीन सौ तेईस किलोमीटर। इससे भी हमारे पांच राज्य सीमा साझा करते हैं, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात। पंजाब, राजस्थान, गुजरात, कौन कौन सा हो गया? लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात। याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश जो है ये पाकिस्तान से सीमा साझा नहीं करता। लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। आगे बात करेंगे पाकिस्तान के बाद नेपाल का नंबर आता है। पाकिस्तान के बाद नेपाल आएगा, याद रखिएगा पाकिस्तान से हमारी ज़्यादा लंबी सीमा है और नेपाल का उसके बाद में नंबर आता है चौथे नंबर पर। तो एक हज़ार सात सौ इक्यावन मतलब सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर जो है नेपाल के साथ हमारी सीमा है। कौन कौन से राज्य हैं इससे? तो पांच राज्य हैं। पहला उत्तराखंड, उत्तराखंड से सीमा साझा करता है नेपाल। उसके बाद उत्तर प्रदेश आता है, फिर बिहार, उसके बाद पश्चिम बंगाल, सिक्किम, उसके पांचों हो गए उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम। पश्चिम बंगाल इधर देखिए नेपाल से भी सीमा साझा कर रहा है, ग्रीन वाला है पश्चिम बंगाल, ऊपर तक पूरा फैला हुआ है। इधर नेपाल से भी, इधर भूटान से भी, इधर बांग्लादेश से भी, तो तीन देशों से सीमा साझा करता है पश्चिम बंगाल। अब नेपाल के बाद जो हमारी सीमा लगती है वो म्यांमार से लगती है। पहले नेपाल का नंबर आएगा फिर म्यांमार का आएगा। पहले देखिए चीन के बाद क्या आया था, चीन के बाद पहले बांग्लादेश आया था, फिर चीन आया था, फिर पाकिस्तान आया था, पाकिस्तान के बाद नेपाल आया था, नेपाल के बाद पाँचवें नंबर पे म्यांमार आएगा। सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर की सीमा है। पहले नंबर वन पर इधर अरुणाचल प्रदेश में जितने नॉर्थ ईस्ट वाले हैं वही से लगते हैं। पहले अरुणाचल प्रदेश हो गया, ये अरुणाचल प्रदेश लगता है इससे, फिर नागालैंड, फिर मणिपुर, फिर मिजोरम। चार राज्यों की सीमा म्यांमार से लगती है। अब भूटान से हमारी कौन कौन से राज्यों की सीमा लगती है? तो छः सौ निन्यानवे किलोमीटर टोटल हमारी सीमा है भूटान के साथ। सिक्किम की लगती है पश्चिम बंगाल, असम और अरुणाचल प्रदेश। भूटान से कौन कौन सीमा लगती है? सिक्किम, सिक्किम, यहाँ पे पश्चिम बंगाल, फिर इधर असम और अरुणाचल प्रदेश। चार राज्यों की सीमा हमारे भूटान से लगती है। अफगानिस्तान से केवल एक राज्य की लगती है और सबसे छोटी सीमा अगर पूछा जाए तो अफगानिस्तान से ही लगती है एक सौ छः किलोमीटर की। सबसे बड़ी सीमा बांग्लादेश से, सबसे छोटी सीमा जो है अफगानिस्तान से, केवल एक राज्य हमारा इससे सीमा साझा करता है, केंद्र शासित प्रदेश, जो कि है लद्दाख।
अब आगे बात करते हैं सबसे लंबी जलीय सीमा हमारी किसके साथ है। सबसे लंबी जलीय सीमा की बात की जा रही है, हमारी सबसे लंबी जलीय सीमा कौन सी है, मतलब ओवरऑल देखा जाए तो अंडमान निकोबार में हमारी जो सीमाई लंबाई है वो ज़्यादा है। अंडमान निकोबार की चारों तरफ की लंबाई माप ली जाए, क्योंकि बहुत छोटे छोटे द्वीप हैं तो सब लंबाई माप ली जाएगी चारों तरफ की, पूरा परिधि माप ली जाएगी तो सबसे लंबी हो जाएगी अंडमान निकोबार की। लेकिन ये केंद्र शासित प्रदेश है, तो अगर पूछा जाए कि हमारी तटीय सीमा किसकी ज़्यादा है, तो अगर राज्यों की बात की जाएगी तो गुजरात की सबसे ज़्यादा है, लेकिन केंद्र शासित प्रदेश भी लिखा रहेगा ऑब्लिक लगाकर, तो अंडमान निकोबार की ज़्यादा लंबी सीमा है। तो अंडमान की है उन्नीस सौ बासठ और गुजरात की है बारह सौ पंद्रह किलोमीटर। ये नहीं याद रखना, बस ये याद रखना है कि अंडमान की ज़्यादा है गुजरात से। छोटी जलीय सीमा अगर तटीय क्षेत्रों की बात करें तो सबसे छोटा है दमन दीव, लेकिन ये केंद्र शासित प्रदेश है, केवल दस किलोमीटर इसकी सीमा है जल के साथ। लेकिन गोवा जो है ये राज्यों में सबसे छोटी इसकी सीमा है, एक सौ इक्यावन किलोमीटर। नेक्स्ट बात करते हैं चैनल जल जल डमरू मध्य जो पूछे जाते हैं, तो मिनिकॉय और मालदीव के बीच में, मालदीव और मिनिकॉय के बीच में एट डिग्री चैनल है। मिनिकॉय और लक्षद्वीप के बीच में, मान लीजिए हिंद महासागर है पूरा, इधर हिंद महासागर है, ये है मिनिकॉय, मिनिकॉय और लक्षद्वीप के बीच में जो चैनल है इसका नाम क्या है, तो eight degree channel, eight degree अक्षांश होता है उसी को चैनल नाम दे दिया जाता है। फिर मिनिकॉय और लक्षद्वीप के बीच में क्या है, मिनिकॉय, मिनिकॉय और लक्षद्वीप के बीच में नाइन डिग्री। फिर लिटिल अंडमान कार निकोबार के बीच में दस डिग्री, सुमात्रा इंडोनेशिया और सुमात्रा जो है इंडोनेशिया का द्वीप है, और निकोबार के बीच में ग्रैंड चैनल है। तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में पाक खाड़ी है, दक्षिण पूर्व तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में मन्नार की खाड़ी है। आगे बात करेंगे पुदुचेरी की, तो पुदुचेरी जो है तीन राज्यों में फैला हुआ है, पूछा जाता है कहाँ कहाँ, तो पहले यमन में फैला हुआ है, ये आंध्र प्रदेश में स्थित है, पंद्रह वर्ग किलोमीटर यहाँ पर है। पुदुचेरी मतलब छोटा छोटा हर जगह पे है, चार जगह पे है। यमन में है जो आंध्र प्रदेश में आता है, पुदुचेरी में है जो कि तमिलनाडु में मेन हेडक्वार्टर यही है पुदुचेरी, तमिलनाडु में स्थित है ये, सबसे ज़्यादा यहीं यहीं पे स्क्वायर फीट दो हज़ार अस्सी वर्ग किलोमीटर यहाँ पर है। फिर यहाँ पे बात करेंगे कराईकल है एक एरिया इसका पुदुचेरी का जो कि तमिलनाडु में है, तो दो हो गए तमिलनाडु में, एक पुदुचेरी एक कराईकल। तो यहाँ पे 135 वर्ग किलोमीटर का एरिया है। यहाँ पे वर्ग किलोमीटर नहीं याद रखना, बस याद रखिएगा चार यहाँ पे आंध्र प्रदेश में फैला हुआ है, तमिलनाडु में भी फैला हुआ है और केरल में भी फैला हुआ है, तीन राज्यों में है। अब माहे जो है वो केरल में है, माहे केरल में है, कराईकल तमिलनाडु में है, पुदुचेरी तमिलनाडु में है, यमन आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट बात करेंगे खनिज संसाधनों की, तो लौह अयस्क जो है चार प्रकार के होते हैं। मैग्नेसाइट जो कि काले रंग का होता है, सबसे अच्छा वाला लौह अयस्क, इसमें 72 परसेंट से ज़्यादा लोहांश होता है। फिर हेमेटाइट की बात करें, ये लाल रंग का होता है, सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट इसमें लोहा होता है। फिर लिमोनाइट पीले रंग का होता है, चालीस से साठ परसेंट इसमें लोहा होता है। सीडेराइट ये सबसे ख़राब वाला लौह अयस्क होता है, ये भूरे रंग का होता है, चालीस परसेंट से लगभग चालीस परसेंट इसमें लोहांश होता है। आगे बात करेंगे कौन कौन से क्षेत्रों में ये लोहा वगैरह पाए जाते हैं, बाकी अयस्क पाए जाते हैं। तो लौह अयस्क की बात करें तो झारखंड में सिंहभूम में पाया जाता है, नोआ मंडी, गुआ, पलामू, सिंदूरपुर। नोआ मंडी याद रखना है, यहाँ सिंहभूम जिले में पाया जाता है लौह अयस्क।
फिर जहाँ पे ये अंडरलाइन लगी है वो याद रखना है। उड़ीसा की बात करें तो गुरु महिसानी, गिरीबुरु, बादाम पहाड़ियों पे पाया जाता है लौह अयस्क। छत्तीसगढ़ में अब ये जो जगह हम बात कर रहे हैं, बादाम पहाड़ियाँ, गिरीबुरु, गुरु महिसानी, कभी कभी इन जगहों को भी मैचिंग में आ जाता है राज्यों से। तो गुरु महिसानी उड़ीसा में है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहाँ पर दल्ली, राजहरा, बैलाडीला, दंतेवाड़ा ये लौह अयस्क क्षेत्र हैं। फिर कर्नाटक की बात करें तो बेल्लारी, शिमोगा, बाबा बुदन, तुमकुर ये है लौह अयस्क क्षेत्र। अब ज़रूरी नहीं कि बाकी यहाँ पे खनिज नहीं निकलते होंगे, लेकिन ये ज़रूर निकलता है। फिर महाराष्ट्र की बात करें तो रत्नागिरी, चंद्रपुर, तमिलनाडु, नीलगिरी, सलेम, राज राजस्थान में नाथरा की पाल से निकलता है लौह अयस्क। इसके अलावा थूर से, हुंडेर से, आंध्र प्रदेश में अनंतपुर से और नेल्लोर से निकलता है। तो जो हाईलाइट है ये जरूर देखिएगा। तांबा की बात करें तो राजस्थान में ये अलवर झुंझुनू से निकलता है। मेन जो इसकी खान है वो खेतड़ी खान है, जो कि झुंझुनू जिले में स्थित है राजस्थान में। खेतड़ी की खानों से तांबा निकलता है। फिर मध्य प्रदेश में मलाजखंड से निकलता है, बालाघाट वाले एरिया से। झारखंड में मुसाबनी इंपॉर्टेंट है, मुसाबनी से तांबा निकलता है। आगे बात करेंगे आंध्र प्रदेश वगैरह में मिलता है, लेकिन इतनी जगह इंपॉर्टेंट नहीं है। मैंगनीज की बात करें तो उड़ीसा में कहाँ कहाँ से, क्योंझर, कालाहांडी, गंजाम, कोरापुट। क्योंझर, कालाहांडी, गंजाम, कोरा कोरापुट में जो है मैंगनीज निकलता है। बहुत ज़्यादा उत्पादन यहाँ पर उड़ीसा में होता है मैंगनीज का। मध्य प्रदेश में बालाघाट बहुत प्रसिद्ध है मैंगनीज के लिए, बालाघाट और छिंदवाड़ा, ये दोनों बस याद रखने हैं। उड़ीसा वाला क्योंझर, कालाहांडी, गंजाम, कोरापुट और मध्य प्रदेश में मैंगनीज बालाघाट और छिंदवाड़ा। नेक्स्ट बात करते हैं बॉक्साइट की, तो उड़ीसा में ये कालाहांडी, कोरापुट और बालांगीर में मिलता है। सबसे ज़्यादा बॉक्साइट उड़ीसा में ही मिलता है। बॉक्साइट और मैंगनीज की बात की जाए तो दोनों दोनों के लिए प्रसिद्ध है उड़ीसा। फिर झारखंड में जो है ये पलामू से मिलता है, लोहरदगा से मिलता है। लोहरदगा वगैरह मैचिंग में आ जाते हैं किस राज्य में स्थित है, ये झारखंड में स्थित है। फिर तमिलनाडु का आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ वगैरह में मिलता है। सोना की बात करें तो कोलार और रायचूर से मिलता है कर्नाटक में। फिर आंध्र प्रदेश में अनंतपुर से मिलता है। चांदी की बात करें तो जावर खान प्रसिद्ध है चांदी के लिए, उदयपुर में स्थित है राजस्थान में। फिर कर्नाटक में चित्रदुर्ग और बेलारी से भी चांदी मिलती है। फिर आता है यहाँ पर सीसा, तो जहाँ से चांदी निकलती है वहीं से सीसा भी निकलता है। राजस्थान की बात करें तो सीसा जावर खानों से मिलता है उदयपुर की। फिर रामपुर अगूचा भीलवाड़ा से भी सीसा निकलता है, रामपुर अगूचा और जावर। छत्तीसगढ़ में दुर्ग, रायपुर, बस्तर वगैरह से भी निकलता है। अब हीरा की बात करें तो मध्य प्रदेश के पन्ना जिले से निकलता है, आंध्र प्रदेश में गोलकुंडा से निकलता है हीरा। जस्ता जो है ये जस्ता जस्ता अलवर से निकलता है, जावर की खानों से। जावर की खानों से बहुत सारी चीज़ें हो गई, चांदी हो गई, सीसा हो गया, अब जस्ता भी निकलता है यहाँ से। रामपुर अगूचा राजसमंद से भी। अभ्रक के लिए सबसे ज़्यादा फेमस, सबसे ज़्यादा अभ्रक कहाँ पे, आंध्र प्रदेश में, नेल्लोर और गुंटूर में, आंध्र प्रदेश में। राजस्थान में भी अभ्रक मिलता है, सीकर अजमेर में। झारखंड का कोडरमा प्रसिद्ध है, कोडरमा याद करना है ज़्यादा, जो कि अभ्रक के लिए प्रसिद्ध है, और यहाँ पर आंध्र प्रदेश नंबर वन आता है पूरे राज, हर राज्य को मिलाकर। आगे बात करेंगे जितने भी ये खनिजों के बारे में नंबर है, कहाँ पे कौन सा ज़्यादा मिल निकलता है, ये जो रिपोर्ट आती है उसके हिसाब से आ, कुछ दिन बाद इसका अलग से वीडियो बना दी जाएगा, कौन सा खनिज में इस टाइम पे कौन नंबर वन है। कोयला की बात करें तो कोयला चार तरह के होता है, एक एंथ्रासाइट जो सबसे अच्छा होता है, फिर बिटुमिनस, फिर लिग्नाइट और पीट। पीट सबसे ख़राब, पहले एंथ्रासाइट, फिर बिटुमिनस, फिर लिग्नाइट, फिर पीट। आगे बात करेंगे अपने यहाँ जो सबसे ज़्यादा पाया जाता है वो बिटुमिनस पाया जाता है। एंथ्रेसाइट कहीं कहीं जम्मू कश्मीर वाले एरिया में थोड़ा बहुत मिलता है बस। फिर झारखंड की बात करें तो झारखंड में कोयला कहाँ कहाँ पर? झरिया, कर्णपुरा, बोकारो, चंद्रपुरा, गिरिडीह। झरिया प्रसिद्ध है कोयले के लिए। पश्चिम बंगाल की बात करें तो रानीगंज, दामोदर घाटी वाला जो एरिया है वो कोयला के लिए प्रसिद्ध है। उड़ीसा में औरंग वाला एरिया महानदी का क्षेत्र प्रसिद्ध है कोयले के लिए। आंध्र प्रदेश का सिंगरौनी, सिंगरौनी है ये, सिंगरौनी प्रसिद्ध है, आंध्र प्रदेश में स्थित है, गोदावरी नदी के किनारे कोयले के लिए प्रसिद्ध है। एक सिंगरौली भी है जो कि उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट बात करते हैं छत्तीसगढ़ की, तो यहाँ का तातापानी, रामकोला, सोनहत, बिलासपुर ये सभी कोयले के लिए प्रसिद्ध है। तातापानी प्रसिद्ध है छत्तीसगढ़ का, जो कि कोयले का क्षेत्र है। आगे भारत का रूर किसे कहा जाता है? रूर कहाँ पर है असलियत में? तो ये जर्मनी में स्थित है, लेकिन भारत का रूर किसे कहते हैं? छोटा नागपुर पठार को, क्योंकि कोयला यहाँ पर ज़्यादा पाया जाता है और ये रूर प्रदेश भी जर्मनी का कोयले के लिए प्रसिद्ध है। भारत का, भारतीय खान ब्यूरो का मुख्यालय कहाँ? नागपुर, महाराष्ट्र में। सबसे महत्वपूर्ण खनिज वाली चट्टानें कौन सी होती हैं, कौन से क्रम की? तो धारवाड़ क्रम की जो चट्टानें हैं वो खनिज के लिए प्रसिद्ध है। महंगी महंगी धातु यहाँ पर सोना वगैरह पाई जाती हैं धारवा, धारवाड़ क्रम की चट्टानों में। कोयला सर्वाधिक किस क्रम में पाया जाता है? तो गोंडवाना क्रम में। सीमेंट का आविष्कार कब हुआ था? तो 1824 में इंग्लैंड में हुआ था, पोर्टलैंड में। पोर्टलैंड प्रसिद्ध है जो है सीमेंट के लिए। फिर यूपी में सीमेंट के संयंत्र कहाँ पर, कहाँ पर है? तो चुर्क में है। चुर्क कहाँ है? सोनभद्र में। चुर्क, डल्ला, चुनार प्रसिद्ध है सीमेंट के लिए। डल्ला और चुनार कहाँ है? मिर्जापुर में। नेक्स्ट बात करेंगे आ, इंडिया में सर्वप्रथम कौन से यहाँ पे उद्योग लगे? सूती वस्त्र का जो उद्योग लगा था एक बार 1818 में फोर्ट ग्लोस्टर में आ, कोलकाता में लगा था, लेकिन ये असफल रहा था। तो पहला सफल सूती उद्योग कहाँ लगा? अठारह सौ तिरपन बम्बई में। कागज़ का पहला असफल लगा था अठारह सौ बत्तीस श्रीरामपुर पश्चिम बंगाल में, लेकिन पहला सफल कागज़ का कहाँ लगा था? अठारह सौ सड़सठ में, एटीन सिक्सटी सेवन में कोलकाता में। सूती का पहला सफल जो लगा था वो अठारह सौ तिरपन में लगा था बम्बई में, और कागज़ का पहला सफल जो लगा था वो सड़सठ में लगा था कोलकाता में। फिर चीनी उद्योग 1840 में लगा था बेतिया बिहार में। जूट का उद्योग 1855 में लगा था रेनसरा पश्चिम बंगाल में। लौह इस्पात उद्योग जो पहले लगा था वो 1870 में लगा था कुल्टी पश्चिम बंगाल में। फिर आगे बात करेंगे सीमेंट का उद्योग 1904 में लगा था चेन्नई में, पहली बार ये पूछा जा चुका है सीमेंट वाला 1904 चेन्नई। उर्वरक संयंत्र पंद्रह सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ इक्यावन में लगा था पहली बार सिंदरी झारखंड में। पहली बार उर्वरक का संयंत्र सिंदरी झारखंड में लगा था। फिर भारी इंजीनियरिंग का अठारह, उन्नीस सौ अट्ठावन में लगा था रांची झारखंड में। उत्तर भारत का मानचेस्टर किसे कहा जाता है? तो कानपुर को कहते हैं। अगर दक्षिण भारत का मानचेस्टर पूछा जाए तो कोयम्बटूर को। भारत का, पूरे भारत का मानचेस्टर पूछा जाए तो अहमदाबाद को कहते हैं। और मानचेस्टर में सूती वस्त्र काफ़ी होते हैं, तो ये सूती वस्त्र के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र हैं कानपुर, कोयम्बटूर और अहमदाबाद। अब दर्रा देख लेते हैं, दर्रा बीच में रह गया था। तो काराकोरम, केपसांग, लानकला, चांगला, जाराला, खारदुंगला, थांगला जितने भी हैं ये, ये सभी भारत और चीन का रास्ता बनाते हैं और सभी कहाँ स्थित हैं? लद्दाख में। काराकोरम, केपसांग, लानकला, चाना, चांगला, फिर जाराला, खारदुंगला, थांगला सभी लद्दाख के दर्रे हैं। फिर बात करेंगे यहाँ पर बुर्जिल दर्रा ये दर्रा ये श्रीनगर को गिलगिट से जोड़ता है, जम्मू कश्मीर में स्थित है। पीर पंजाल ये भी जम्मू कश्मीर का है, जम्मू और कस, जम्मू को कश्मीर से जोड़ता है। बनिहाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है, जम्मू कश्मीर में स्थित है। फिर बाड़ा लाचा जो है लेह को मनाली से जोड़ता है, हिमाचल प्रदेश में है। बड़ा लाचा कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। ज़्यादा चीज़ जो याद रखिए कहाँ पर स्थित है। बड़ा लाचा हिमाचल प्रदेश में। शिपकिला जो है शिमला को तिब्बत से जोड़ता है, शिपकिला जहाँ से सतलज नदी एंटर होती है इंडिया में, और ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। फिर रोहतांग जो है मनाली लेह में स्थित है, मनाली और लेह को ही कनेक्ट करता है रोहतांग, मनाली को लेह से, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। फिर नीतीला जो है भारत और चीन को जोड़ता है, ये उत्तराखंड में स्थित है। उत्तराखंड यहाँ पे पुराने लिखा गया है, इसको सही कर दिया जाएगा। उत्तराखंड जो है उत्तराखंड में स्थित है नीतीला, उसके बाद लिपुलेख और मुलिंगला। नीतीला, लिपुलेख और मुलिंगला तीनों जो है उत्तराखंड के दर्रे हैं। जो नीतियाँ वगैरह बनती हैं यहाँ पे ऋषि मुनि रहते हैं, इसलिए नीति बनाते हैं, लेख लिखते हैं, मुलिंगला मतलब थोड़ा जप वप करते हैं, उसके बाद उत्तराखंड में रहते हैं। और ये जो नीतिला है भारत चीन के बीच में, लिपुलेख भारत तिब्बत के बीच में, तिब्बत भी चीन का ही है, मुलिंगला भारत चीन के बीच में। फिर आगे है जेलेपला, ये गंगटोक गंगटोक और ल्हासा के बीच में, ल्हासा तिब्बत की राजधानी है, तो जेलेपला कहाँ पर है? सिक्किम में। फिर बोमडिला ये अरुणाचल प्रदेश को ल्हासा से कनेक्ट करता है, अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। दिफू दर्रा अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से कनेक्ट करता है, अरुणाचल में है। आगे यहाँ पर पांगसाऊ दर्रा, पांगसाऊ अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से कनेक्ट करता है, पांगसाऊ अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, इंपॉर्टेंट है ये पांगसाऊ। पांगसाऊ, दिफू और तुजू ये सभी म्यांमार से जोड़ने वाले रास्ते हैं। दिफू और पांगसाऊ अरुणाचल में है, तुजू कहाँ है? तुजू मणिपुर में है, म्यांमार से जोड़ता है रास्ता, ये मणिपुर में स्थित है। थाल घाट मुंबई को नागपुर से जोड़ने के रास्ते पर है। थाल घाट, पहले थाल आता है, फिर भोर आता है, फिर पाल आता है। पहले थाल सजाकर भोर में निकलेंगे हम, उसके बाद फिर हमारे पालने के लिए भगवान कुछ खाने खाना को देंगे। तो थाल, भोर, पाल। थाल मुंबई को नागपुर से और भोर जो है मुंबई को पुणे से। मुंबई को नागपुर के बीच में आएगा थाल, फिर मुंबई को पुणे के बीच में आएगा भोर। उसके बाद पाल घाट आता है केरल और तमिलनाडु के बीच में। थाल और भोर दोनों महाराष्ट्र में है, पाल घाट कहाँ है? केरल और तमिलनाडु की सीमा पर। फिर अगला आता है सेनकोट्टा घाट, सेनकोट्टा दर्रा। ये जो है सेनकोट्टा दर्रा केरल को तमिलनाडु के बीच में रास्ता है सेनकोट्टा दर्रे के से होकर। तो ये जो है दर्रे भी हो गए और ये सभी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, इन्हीं में से क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा जाता है। वीडियो पसंद आया हो, यूज़फुल लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपको पूरे टेस्ट ज्वाइन करने हो या ग्रुप पूरा ज्वाइन करना हो तो जो नंबर दे इस पर व्हाट्सएप करके डिटेल्स ले सकते हैं। पूरा पीडीएफ वगैरह जितने भी हैंड रिटन नोट्स हैं वो सब आपको इसमें मिल जाएंगे और एक्सप्लेन टेस्ट सीरीज सभी चीज़ों की इसमें मिल जाएगी। Thank you so much watching Breaktime Classes.